पिछली बार आपने मुझे इंटरव्यू करके मशहूर कर दिया और गरीब कर दिया।
मतलब हम लोग तो जब भी आपको याद करेंगे अगली मुलाकात के पहले तक तो खिलखिलाते डॉक्टर अख्तर को, विटी विकेट डॉक्टर अख्तर को याद करेंगे, इतना संजीदा।
जी। हाँ। जॉनी, जॉनी वॉकर से मेरे दो रिश्ते हैं। इस बार ऐसा कुछ करें कि इस बार उल्टा काम करें, बदनाम करें और अमीर करें।
मेरे दो तीन दो तीन छोटे छोटे सवाल हैं।
सर सवाल थोड़ा पर्सनल है।
मेरा एक मासूम सा सवाल है
ये तो हम फैसला करेंगे।
कि एक आदमी उसको सपने आते हैं कि वो शादी करने जा रहा है और केला खाते हुए जा रहा है, तो सपने में केला खाने का क्या अर्थ हो सकता है?
हाँ, इसके जवाब जो हैं कुछ पोर्नोग्राफी के करीब हैं, जिनका शरीफ लोगों की महफिल में देना मुनासिब नहीं। मैं आप, मैं बता सकता हूं आपको क्या विश नहीं है। कानपुर में एक मुस्लिम ऑर्फनेज है, उसके जो, अ, अकाउंटेंट थे मसूद साहब, अब वो गुजर गए, उनसे मिलने की आपके दिल में कोई तमन्ना नहीं।
कई बार सपने इस किस्म के अजीब व गरीब होते हैं कि मेरे सपनों में कई बार मेरा बचपन का एक दोस्त जिससे मैं बरसों से नहीं मिला हूँ, वो रावण वाली फैंसी ड्रेस पहन करके पी एस फाइव पर गेम खेल रहा होता है।
Anything is possible in human mind. It's so complex and so full of surprises.
Female friendships are more emotionally intimate, जबकि मेल फ्रेंडशिप्स बहुत सतही किस्म की बातचीत होती है ज़्यादातर। तो आईफोन 16 या किसी आईपीएल मैच या किसी दुनिया गाड़ी की बात करेंगे हम, हम में वो डेप्थ क्यों नहीं आ पा रही है?
We are groomed as boys to be outward going, action oriented, goal oriented and accomplish things. That is more important than the feelings.
कभी मेले में जा रहे हैं, बस में ट्रैवल करें, दो तीन सेकंड के लिए कोई कहीं ना कहीं टच कर ही देता है। तो ये दो तीन सेकंड में क्या किक मिल जाता है? इस बिहेवियर के पीछे क्या साइकोलॉजी है? मतलब दो तीन सेकंड में ऐसा क्या हो रहा है कि
दो चीजें आप दिखा रही हैं इसमें, एक क्लोजनेस, इमेंस क्लोजनेस, दूसरे स्टीलिंग।
एक तरफ आप Javed Akhtar पर पूरा का पूरा चैप्टर लिख रहे हैं, दूसरी तरफ आपकी उनसे बरसों से बातचीत बंद है।
या अल्लाह, अच्छा, one can write about people, uh, that one has never met. In fact, ये आसान है, it's easier to write about people that one has not met.
He really wants to talk to you.
हाँ, अच्छा है, तो उनकी चॉइस अच्छी है, is a good choice.
कि आपने ये तो कहा है कि मैं बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंग आदमी हूँ, मैं सौ फीसदी हिंदुस्तानी और सौ फीसदी, अ, अमेरिकी हूँ, मगर जब आप अपने बेटे को छोड़ने जाते थे तो एक लंबे रास्ते से जाते थे क्योंकि वहाँ पर एक घर पड़ता था जो हिंदुस्तानी लगता था।
जी। मेरे शहर में घर नहीं कोई मेरा, जहां मेरा घर है वहां का नहीं हूं।
आह।
These are tragedies of immigrants. Is life meaningful? Absolutely. Is life meaningless? Absolutely. दोनों चीजें हैं।
इसको मतलब फिर वही चैनलाइज कैसे किया जाए, किताबों के थ्रू, एक्सपीरियंस के थ्रू?
मैंने किसी से नहीं कहा था कि मैं पैदा होना चाहता हूं।
कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें सच में कोई सपना नहीं आता।
I don't believe that, it doesn't make any sense to me. लेकिन शेर सुना देता हूँ इस पे। ना कोई ख्वाब, ना कोई खलिश, ना कोई खुमार, ये आदमी तो अधूरा दिखाई पड़ता है।
वाह, क्या क्या।
बाप का शेर है मेरे।
ये जो शीशे में घूर कर हमारी तरफ देखता है ये है कौन? किसी ने कहा आदम और हव्वा का बच्चा है, लेकिन तभी नजर चली गई अपने आधार कार्ड पर और ठिठकी तो पता चला ये जो देखता है इसका तो कोई नाम है, कोई कुल है, कोई गोत्र है, कोई जेंडर है। लेकिन जब ट्विटर की दुनिया पर गए तो पता चला कि नहीं, बात कुछ आगे बढ़ गई है। ही और शी और दे और इट से आगे की बात है, क्योंकि हो सकता है कि कोई अपने आप को फर्नीचर के तौर पर आइडेंटिफाई करे। इन सबसे उकता गए तो मोबाइल पर उंगलियां घूमने लगी और हजार रंग नुमाया होने लगे। अंगूठे में जब दर्द हुआ तब समझ में आया कि ये जो लुत्फ आ रहा था ये एक अलग किस्म का नशा था, और नशा कुछ ऐसा जो डिस्प्रिन को पानी में घोलने भर से न जाए। या इलाही, ये माजरा क्या है? कभी किसी फकीर के दर पर गए, कभी कविताओं की किताबों को पलटा, कभी संगीत पर झूम कर नाचे, कभी प्याले के प्याले खाली कर दिए, कभी खाना खाया तो इतना खाया कि गैस्ट्रो के तमाम विशारद डॉक्टर भी हमें धिक्कार की नजर से देखें। प्रेम किया तो इतना किया कि लगा कि उसके बदन से केचुए की तरह लिपटे रहें जब तक कि ये मिट्टी ना हो जाए। फूलों को देखा तो आंखों में आंसू आए, आंसू आए तो अपने हालात के रोने पर भी भरपूर आए। फिर किसी ने कहा, गुरु ये जो तुम खेल रहे हो ये विक्टिम कार्ड है। अपनी बेचारगी को किनारे धरा, फिर से झरने में नहाए, ताज़ा दम हुए और जिंदगी में दाखिल हुए। लेकिन वो एक कमबख्त सवाल है जो शीशे के उस पार से पीछा नहीं छोड़ता कि तुम आखिर हो क्या। ये सवाल कहां से आता है? मन से आता है। न्यूरॉन के सर्किट हैं, जबान है, भाव है, ईर्ष्या है, हास है, वासना है, जलन है, और इन सब के परे है हमारा आज का एक मेहमान जो हमें इन गुत्थियों को सुलझाने में अपने तई मदद करता है। आप पहले भी उनसे मिल चुके हैं। हमें कहा गया है कि एक ऐसे पेशे में रहिए जहां ऑब्जेक्टिविटी की धार रोज तेज करिए, किसी को भी अपने सवालों से मत बख्शिए, फिर चाहे वो शास्त्र हो, चाहे गुरु हो, चाहे ईश्वर हो, या फिर तुम खुद। पर इन सारी सावधानियों के बावजूद हम कहना चाहते हैं कि आज के हमारे जो मेहमान हैं उनके हम सब कमाल के फैन हैं। बिल्कुल सिम्फनी वाला पंखा है, सिम्फनी चाहे तो इसका अलग से बिल हम भिजवा सकते हैं उनको। जोरदार तालियों के साथ आज की Masterclass में स्वागत करिए कमाल के शायर, जिंदा दिल इंसान, भरपूर नौजवान। और जब इन सारी जिम्मेदारियों से वो फारिग होते हैं तब जेफरसन मेडिकल कॉलेज में साइको एनालिसिस के प्रोफेसर, दुनिया जहां के जर्नल्स में लिख चुके, सैकड़ों किताबें लिख चुके और फिर दो नई किताबों के साथ हमारे सामने हाजिर हुए। पहली जो राजकमल प्रकाशन से आ रही है, घर का भेदी। कमाल बात यह है कि किताब यहां से पढ़ना शुरू करेंगे तो देवनागरी लिपि में है और हिंदी भाषा में है, और पलट देंगे तो उर्दू ज़बान में है और उसके लिए मुफीद लिपि में है। पहली किताब। दूसरी नई गज़लों की किताब जिसका शीर्षक है आधा इलाज, इसे स्टार पब्लिकेशन ने छापा है। आज हमारे बीच हैं डॉक्टर salman akhtar. बहुत बहुत स्वागत है सर।
ये आपने <clears throat> जो इतनी लंबी लिस्ट बहुत अच्छी और एरोडाइट और एलोक्वेंट सुनाई, वो सारी बीमारियां मेरे अंदर हैं। तो पहली तो यहाँ से कन्फेशन से शुरू कर लेते हैं। दूसरे जो आपने कहा नौजवान, नौजवान, उसमें थोड़ी वेस्टफुलनेस हो गई दिल में। मैंने कहा काश ये मैं भी ऐसा होता तो कितना अच्छा था। यहाँ से शुरू करते हैं। मैं जैसे मैंने आपसे एक और बात कही कि पिछली बार आपने मुझे इंटरव्यू करके मशहूर कर दिया और गरीब कर दिया, क्योंकि इतने लोगों ने मुझे फ़ोन किए और फिर मैंने एक एक घंटा लोगों से बात की और फीस नहीं चार्ज की। तो इस बार ऐसा कुछ करें कि इस बार उल्टा काम करें, बदनाम करें और अमीर करें। तो ये अगर ये हो सकता है तो मैं बड़ा आभारी होऊंगा आपका।
तय रहा। देवियों और सज्जनों, अगली दफा जब आप डॉक्टर salman akhtar से इस इंटरव्यू के रेफरेंस से किसी भी किस्म के सेशन के लिए, और आप नक्शे पर किसी भी मुल्क में हो सकते हैं, आप साउथ अमेरिकी कॉन्टिनेंट में हो सकते हैं, यूरोप में, अफ्रीका में, एशिया में, ऑस्ट्रेलिया में, वेर एवर you are, तब ख्याल रखें कि इस बार आपको जो उनकी तय फीस है उससे दस फीसदी ज़्यादा देना पड़ेगा, काहे से कि हमने भी अपना कमीशन जोड़ लिया है।
<laughs> नहीं,
डॉक्टर साहब, मज़ा यह है कि आपसे बातें खुल के होती हैं, तो एक खुल के बात हम भी कर ही लें।
देखिए, चलिए
आपकी किताब है घर का भेदी, इसमें आपने अपने घर वालों के बारे में लिखा है, क्या कमाल लिखा है।
जी। जी।
सबसे पहले पन्ने पर आपकी माँ की खूबसूरत तस्वीर है, doctor Safia Akhtar, writer, professor. Chapter हैं दादा मुज़्तर खैराबादी के बारे में, मजाज लखनवी के बारे में आपके मामू जान, आपके वालिद मशहूर महान शायर जानिसार अख्तर और आपके भाई Javed Akhtar.
जी।
पेज 69 से जावेद साहब के बारे में बातचीत शुरू होती है। आपने उनके पांच शेर पिक किए हैं और क्या कमाल के शेर चुने हैं आपने।
जी।
पहला शेर, तुम बैठे हो लेकिन जाते देख रहा हूं, मैं तन्हाई के दिन आते देख रहा हूं। सर सवाल थोड़ा पर्सनल है पर पूछ ही लेता हूं। एक तरफ आप Javed Akhtar पर पूरा का पूरा चैप्टर लिख रहे हैं, दूसरी तरफ आपकी उनसे बरसों से बातचीत बंद है।
या अल्लाह, अच्छा
वो बहुत करुण आवाज़ में कहते हैं कि आपकी तो मुझसे भी मुलाकात है, उनसे भी, आप ही हमारी दोस्ती करवा दीजिए, क्योंकि पिछली बार झगड़ा जिन्होंने सुलझाया था वो अब गुजर गई हैं।
अब बोल तो मुझे वो पता नहीं है वो कौन थी, लेकिन जहां भी हो भगवान उन्हें स्वर्ग में रखे।
आपकी आंटी थी, बुजुर्ग थी।
अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं ऐसी कोई बात है नहीं। बात क्या है कि writing is a serious business and I read many things. I write about Freud. I never met Freud. Uh, I write about uh, Donald Winnicott, a great uh, psychoanalyst. I never met him. I have written about Faiz. Uh, I've never written, uh, never met Faiz. So one can write about people uh, that one has never met. In fact, ये आसान है. It's easier to <laughs> write about people that one has not met uh, because uh, one can idealize them. तो uh, ऐसी कोई बात नहीं है कि लिखने में uh, to write about him and to not have met him uh, is no contradiction in my opinion. I think both things are possible. No? वरना महात्मा बुद्ध के बारे में कैसे लिखेंगे?
But he really wants to talk to you.
What's that?
He really wants to talk to you.
हाँ अच्छा है तो उनकी चॉइस अच्छी है। He is a good choice. If he wants to talk to me, that <laughs> means you know he has a very good choice because I'm a pretty decent person.
गो देखने में मुझसे बहुत मुख्तलिफ है वो, अंदर से उसका हाल भी मेरे समान है। इतना समझते हैं एक दूसरे को, फिर भी बात नहीं हो रही है।
हजारों बातें होती हैं। These things are not simple. These things are actually very nuanced and very complex, and they have fine tendrils in emotions and thought and history. These are not matters that can be discussed, uh, you know, in a broad public way.
I respect that.
Yeah, and uh, because इसमें कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं।
जी, तो आप ही के शेर से ये बात खत्म कर देता हूं। देखें वो सवाल का देता है क्या जवाब, सुनते हैं आदमी बड़ा जादू बयान है।
Exactly, exactly. No, he's a very erudite man. He's a very intelligent man, very sharp man, sharp-witted, intelligent, erudite, uh, and in many realms, very good poet, uh, and uh, smart, uh, talented man, no doubt about it.
Alright, floor is open.
नमस्ते।
नमस्ते।
पहले तो मैं अपनी इस माली हालत की वजह बता देता हूँ कि मैं सुबह आया, डेस्क पे बैठा और एक हाइकू, जापानी हाइकू दिखी मुझे।
जी।
उस पर लिखा था कि पत्ते तो नहीं जानते कि वो कब गिरेंगे, क्या हवा जानती है? और जानता तो मैं भी नहीं था कि मैं आज इस इंटरव्यू में यहाँ बैठूंगा, लेकिन सौरभ द्विवेदी नाम की एक हवा आई और ये पत्ता आज आपके सामने है।
हवा नहीं, लू।
<laughs>
ये हवा और लू वाला उर्दू का लू, नॉट अंग्रेजी का लू। Let, let, let us be very clear, the loo in Urdu, not loo in अंग्रेजी।
उन्होंने तो एक गुगली फेंक दी, लेकिन मैं एक लोली पोली बॉल फेंकना चाहता हूँ कि आजकल हम लोग शब्द सुनते हैं delulu, सिचुएशनशिप, सोलुलू, तो जो आजकल के युवा हैं वो कमिटमेंट या किसी भी तरह के जो पुराने जो रिश्ते होते थे उनसे थोड़ा दूर नज़र आते हैं, तो उसका, उसके पीछे आपको क्या वजह नज़र आती है?
जी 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 जी। देखिए, कोई चीज भी, कोई इंसान का बिहेवियर एक चीज से नहीं होता है। You know, no behaviour is caused by one thing, it's caused by many thing and it causes many thing. ठीक है, तो glib answer, quick answer solve नहीं करता बात। It creates a good sound bite, but it's not really true. Given that caveat in place, इसमें चक्कर क्या है कि आपके सवाल में जो लफ्ज है आजकल के लोग, तो आजकल कब से शुरू हुआ? ठीक है ना, इसको सोच के चलते हैं। आजकल से क्या मुराद है आपकी? 1920 तो नहीं है, 1950 भी नहीं है, 19 के 50 के तो हम हैं। तो आपकी मुराद है सन 1990, 1998, इसमें जो बच्चे पैदा हुए हैं, इन लोगों की बातें कर रहे हैं ना आप। तो फिर ये सोचना पड़ेगा कि हम कैसे पैदा हुए, पले बढ़े, किन घरों में, what sort of childhood people had in 50s and what sort of childhood people have 90s. ठीक है ना। तो अब क्या है कि हिंदुस्तान में there has been a big rural to urban migration, big rural to urban migration, and a breakdown of extended and joint families, and nuclear families are getting more and more common. Fewer children are born, and a bacha, a child growing up here, now for the first time, occasionally is lonely and alone, and माँ भी काम कर रही है, बाप भी काम कर रहा है. Both of them, mother and father, are employed and working, and the child doesn't have cousins and too many brothers and sisters around. तो उसमें जो तन्हाई और उसमें जो लोनलीनेस और उसमें जो हंगर पैदा होती है, उस हंगर से डर लगता है, उस हंगर से डर लगता है। ठीक है ना। तो उससे फिर किसी के करीब जाए तो आदमी को लगता है बाई प्रोजेक्शन ये आदमी मुझे कैनिबलाइज कर लेगा, ये आदमी मुझे गुलाम बना लेगा, खा जाएगा, मेरी हस्ती खत्म हो जाएगी। तो that is a projection of one's own hunger. The fact is you are the one who wants to cannibalize. आप हैं जो भूखे हैं, लेकिन आपको लगता है अपनी भूख आपने क्यों उससे डरते हैं, आप प्रोजेक्ट कर दी तो लगता है वो भूखा है, वो आपको खा जाएगा, इससे आपको डर लगता है, तो आप कहते हैं मैं दूर हूं।
That is I think the solution.
इससे मुझे वो free will को लेकर जो एक डिबेट चलती है, free will को लेकर कि आ, हम मेरी जब मैं पैदा हुआ तो मेरी माँ का व्यवहार कैसा था या आ, मेरे परिवार में कैसा माहौल था, या ये सारी चीज़ें लेकर जो मेरा आज के जो डिसीजन है वो निर्धारित करते हैं।
किस चीज को? free will, हाँ।
तो क्या ऐसा सच है कि हम इंसानों में कोई ऐसी free will है ही नहीं कि ये मैं कर रहा हूँ, वो किसी न किसी ऐसी बाहरी वजह से ही उसको बल मिल रहा है?
इसका जवाब है राणा प्रताप। अब आप सोचिए, अब राणा प्रताप घोड़े पे बैठा, उसको उधर जाना है, तो एक घोड़ा, घोड़े की भी मर्जी तो है ना, या घोड़े की मर्जी नहीं है कोई? The horse is not a stupid thing. The horse has its own will, Rana Pratap has his own will. घोड़े का क्या नाम था? चेतक। देखिए यूपी में पैदा होने के फायदे हैं। तो अब राणा प्रताप जब घोड़े को लेके जाएगा भैया, तो घोड़े की भी मर्जी है। The horse has his own will and the rider has his own will. तो you can't say कि Rana Pratap went this way because of him. But the horse also conceded to it. On the other hand, if the horse doesn't want to go, nobody can make him go, right? So there's a tension between free will and determinism. Some things are so deeply imprinting in childhood that they make you determined. And some things you can change. Some influences in my childhood uh, made it such कि मैं पाँच साल की, चार साल की उम्र से I decided कि I'll be a doctor. I was four years old, five years old. उसके बाद मैं uh, जब सत्रह अठारह का हुआ तो मैंने कहा मेरा दिमाग खराब हो गया, डॉक्टर क्यों बनूंगा मैं, मैं तो राइटर बनना चाहता हूँ। लेकिन सब लोग घर में रोने लग गए कि डॉक्टर नहीं बनोगे तो क्या होगा। तो फिर हमने कहा ठीक है डॉक्टर बन जाते हैं। लेकिन फिर डॉक्टर बन गए, फिर मेडिसिन से क्रॉल किया चुपके से, चोरी से, और साइकाइट्री में चले गए। फिर साइकाइट्री से क्रॉल किया, उसमें साइकोएनालिसिस में चले गए। फिर आप ज़्यादातर किताबें लिख रहे हैं। तो हुआ क्या, देखा ना कि वो राणा प्रताप का घोड़ा ले गया उस तरफ। राणा प्रताप कह रहे थे मैं बनूंगा डॉक्टर, उसने बना दिया घोड़े ने राइटर। तो मुझे आप घोड़ा राइटर कह सकते हैं। कुछ होते हैं घोड़ा डॉक्टर, कुछ होते हैं घोड़ा राइटर। तो this is what I think is the situation.
तो जैसे एक इफ्तिखार आरिफ का शेर है कि तम, हाँ, अरे वाह, कि तमाम खाना बदोशों में मुश्तरक है ये बात कि सब अपने घर, घरों को पीछे मुड़ कर देखते हैं।
जी जी, अच्छे शायर हैं, मेरी अभी मुलाकात हुई कोई चार पांच दिन पहले लंदन में। जी वाह, हाँ
तो आपके जैसे मैं जब आपके बारे में पढ़ रहा था तो मुझे पता चला कि आपने ये तो कहा है कि मैं बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंग आदमी हूँ, मैं सौ फीसदी हिंदुस्तानी और सौ फीसदी अमेरिकी हूँ, मगर आपका एक किस्सा ये पता चला कि जब आप अपने बेटे को छोड़ने जाते थे तो एक लंबे रास्ते से जाते थे क्योंकि वहाँ पर एक घर पड़ता था जो हिंदुस्तानी लगता था।
जी, बेटी, बेटी को, हाँ, या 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 या
बेटी, अच्छा, I stand करेक्टेड. तो आप जब छोड़ने जाते तो, तो मैं जैसे देखा कि आप कई बार, जैसे इवन अभी भी आपने बोला कि कई बार इधर मतलब जो नॉस्टैल्जिया है ऑफ इंडियन इंडिया और जो वहाँ का, वहाँ के तौर तरीके हैं उसके बीच में आप ऐसे फ्लूइड की तरह आगे पीछे करते रहते हैं, तो how do you navigate it?
See, again, this time you gave me more credit. How do I navigate?
Hmm.
There is some choice and some control, but maybe the issue is how does the problem navigates me? ये भी तो मुमकिन है ना। So, uh, what ends up happening is कि शुरू में आप जाते हैं तो you are Indian and American. In the first year, you think India was very good, America is very bad. Oh no, America is very good, India is very bad. ये सब चलता रहता है। उसके बाद then gradually the things begin to come together and you begin to realize that there are many things that are far better in India than USA. There are many things that are far better in USA than in India. Then you realize that's the midway, that's not the end of it. Then you realize कि the human problems are same everywhere. Human needs are the same everywhere. Human solutions are different and human wishes are different. So we all are basically cut in different ways, but also in similar ways. And therefore, you become a hybrid. But hybrid doesn't mean that you, I'm half Indian, half American. I'm very Indian in some ways. I'm very American in some ways. I'm in some ways Indo-American. In some ways I'm Americo-Indian. And in some ways I'm neither. You know, I'm just, uh, me. So I think the, the, these processes, immigration is a trauma, is a trauma, is a bitter medicine. It solves, creates, you know, treats many symptoms. तो बीमारी तो ठीक हो जाती है, लेकिन उसके लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट्स हैं।
इसमें, इसी में एक चीज़ बताएं,
लेकिन उनका भी शेर एक और अच्छा भी सुन लें, इफ्तिखार आरिफ का, जब आपने उनकी बात की, क्या अच्छा शेर है कि अजाब ये भी किसी और पर नहीं आया, अजाब ये भी किसी और पर नहीं आया, तमाम उम्र चले और घर नहीं आया।
प्लीज प्लीज प्लीज। अरे वाह वाह,
क्या अच्छा शेर, क्या अच्छा शेर। और मेरे खुदा मुझे इतना तो मोतबर कर दे, मेरे खुदा मुझे इतना तो मोतबर कर दे, मैं जिस मकान में रहता हूं उसको घर कर दे।
अरे वाह वाह,
और मेरा शेर इसी टॉपिक पे है कि मेरे शहर में घर नहीं कोई मेरा, मेरे शहर में घर नहीं कोई मेरा, जहां मेरा घर है वहां का नहीं हूं।
आह,
These are tragedies of immigrants.
अच्छा। तो सर अभी जो आप, अभी जो आपने बात कही उसमें मैं ज़रा ये जानना चाहता हूँ। मैंने एक जगह, अब I do not know कि ये किसी का कोट है या पढ़ा है कि all men are like all men, some men are like some men and not no man is like no man.
Yeah.
जो अभी आपने बात कही कि कुछ तो हालात हमें बना रहे हैं और कुछ हम बन रहे हैं, तो जितने ज़्यादा हालात सिमिलर होते जाएंगे उतने ज़्यादा हम सिमिलर हो सकते हैं और उस पर हम जैसे रिएक्ट करते हैं वो हमें मुख्तलिफ करता है।
ठीक
तो इस लिहाज से कितने सारे लोग, जैसे अगर कोई हम शेर सुनते हैं तो किसी के मन में इमेज जैसे उनके देखे से आ जाती है चेहरे पर रौनक, उनका सबका अलग है, सबका उन, हाँ, सब, सबका उन, उन वो जब जैसे उन उन घर सुना या मैंने उनका सुना तो सबका उनका अलग है, लेकिन सब सेम हालात में पड़े तभी तो उनका आया, उपजा ही तब।
मुंह पे रोना, मुंह मुंह पे रोना।
तो ये मतलब मैं कभी इसको समझ नहीं पाता कि हम कितने, मैं और ये, या मैं और आप, या मैं और ये, कितने सिमिलर हैं और कितने अलग हैं, ये कैसे तय होगा?
देखिए इसमें यूं कर लेना कि एक चीज है need, need, there's something called need and there's something called wish. Need हर इंसान की एक ही है। नीड हर इंसान की पांच छह नीड्स होती हैं, वो सबकी एक है, उसमें कोई फर्क नहीं, चाहे वो बायोलॉजिकल नीड हो चाहे साइकोलॉजिकल नीड हो। दुनिया के हर इंसान की वही नीड्स हैं। साइकोलॉजिकल नीड्स क्या हैं? Safety, first and foremost safety, physical safety, social safety, economic safety, safety. उसके बाद identity. My name is Salman, if somebody calls me Mahmood, I'll be upset. You know, if somebody misspells my name, mispronounces my name, I don't like it. ठीक है? तो I am me and I would like to, that's why suppose you go, इत्तेफाक से आप गोरखपुर जाएं, वो खुदा ना करे, लेकिन ये कि नहीं अल्लाह तो वो गोरखपुर वाले नाराज हो जाएंगे। तो अगर आप गोरखपुर गए और ट्रेन स्टेशन पे और किसी ने एकदम से कहा अरे भाई सोम कहाँ जा रहे हो, तो आपने मुड़ के देखा तो बड़ी खुशी होती है, ठीक है ना। किसी ने पहचाना, उसको पता है मैं कौन हूँ, राइट। तो need for safety, need for identity, belonging, identity नहीं, बिलोंगिंग तो आगे आ गए। उसके बाद the need for love and attachment, उसके बाद नीड फॉर ग्रुप एफिलिएशन। जिस आदमी का कोई ग्रुप ही नहीं हो, चाहे वो ग्रुप हो ethnic, religious, caste, politics, profession, कोई तो ग्रुप होना चाहिए ना। अच्छा, उसके बाद द नीड फॉर टाइम की कंटिन्यूटी, कि जो आपका हाई स्कूल सेल्फ है, जो आपका कॉलेज सेल्फ है, जो आपका प्रोफेशनल सेल्फ है, जो आपका, आप रहते थे लखनऊ में, अब आप रहते हैं दिल्ली में, इन दोनों में कुछ रिश्ता होना चाहिए। और फिर नीड फॉर कॉजेलिटी, कि क्यों होती है कोई चीज़। अभी जोर से एक धम से आवाज आए, all of us will wonder why this noise came. So the need to know causes. उसमें psychoanalysis is one kind of causality, astronomical, economical, geographical, ecological, religious, all kind of causalities. ये सारी नीड जो है इंसान की एक है, सारे इंसानों की, चाहे वो चीनी हो, जापानी हो, कोई भी हो, इंडियन, मुसलमान, हिंदू, क्रिश्चियन, ज्यू, कोई भी, वो needs are same and universal.
Wishes are culture bound and experience bound. Wishes are experience bound and culture bound. वो विश आप कर ही नहीं सकते हैं जो आपने आपने कभी महसूस ही नहीं कोई चीज। Which you have not experience you can never wish. ये भी कमाल है। मैं आप, मैं बता सकता हूं आपको क्या विश नहीं है। मैं और सौ सौ रुपए की शर्त लगा लेते हैं,
चलिए,
ठीक है ना, सौ सौ रुपए की मैं बता सकता हूं आपको क्या विश नहीं है। कानपुर में एक मुस्लिम ऑर्फनेज है, जैसे Muslim orphanage in Kanpur near Parade Ground. उसके जो अकाउंटेंट थे मसूद साहब, अब वो गुजर गए, उनसे मिलने की आपके दिल में कोई तमन्ना नहीं है। अब है, अब हो सकती है, अब हो सकती है और अब नहीं भी हो सकती है। जब तक मैं बोला नहीं था, कभी आप मिलना चाहते थे मुस्लिम ऑर्फनेज के अकाउंटेंट मसूद साहब से?
सही
हैं?
रह गया सर,
हाँ, कोई विश हो ही नहीं सकती जब तक उसके बारे में या तो पर्सनल एक्सपीरियंस ना हो या हेलुसिनेटेड इमेजिन्ड एक्सपीरियंस ना हो। विशेस आर इडियोसिंक्रेटिक. जैसे food is a need, kebab is a wish,
सही।
bed is a need, sleep is a need, जो कि हमारे कजन है उनकी बेचारी की कभी पूरी नहीं होती है वो। तो some people sleep is a need, but what kind of bed, what kind of pillow, you know, these are wishes. Wishes and needs. Wishes, needs, every human being has same. Wishes human beings have different. ये एक हो गया। दूसरा Problems & Solutions. प्रॉब्लम सिर्फ दो हैं। प्रॉब्लम सरकार जिंदगी में सिर्फ दो हैं। अगर वो दो प्रॉब्लम आपके दिल में ठंडी तरह से सॉल्व हैं तो आपको किसी डॉक्टर को देखने की जरूरत नहीं। तो फिर मेरी फिर हो गई इसमें गुर्बत, फिर मैंने पैसा लूज किया यहाँ पे बता के। ये दो प्रॉब्लम है, दे ओनली टू प्रॉब्लम्स। वो प्रॉब्लम क्या है? इंसान के सिर्फ दो प्रॉब्लम, उसके रूप हैं तरह तरह के, लेकिन फंडामेंटली दो प्रॉब्लम। एक प्रॉब्लम है कि कुछ चीजें इंपॉसिबल हैं। ये बड़ा प्रॉब्लम है, नहीं बड़ा प्रॉब्लम है। अब आप टोक्यो जाना चाहते हैं तो टोक्यो दो मिनट में तो नहीं पहुंचेंगे आप। टोक्यो जा सकते हैं आप, लेकिन दो मिनट में नहीं जा सकते। हवा में उड़ना चाहते हैं तो आप अगर आप पवन पुत्र हो तो शायद उड़ जाएं। और पवन पुत्र को भी इनहिबिशन हो गया था बाय the way, ढाई साल की उम्र से सत्रह साल की उम्र तक वह उड़ नहीं सकते थे। आपके उसको कहानी पता है? वो बड़ी जबरदस्त कहानी है। हाँ, वो बड़ी जबरदस्त कहानी है। तो you can not fly. आप बगैर मास्क के और बगैर किसी चीज के पानी के अंदर नहीं रह सकते।
ठीक है। और आपकी नानी जिनका देहांत हो चुका है, अगर नहीं हुआ तो उनसे माफी मांगता हूं मैं, आपकी नानी जिनका देहांत हो चुका है, she is not coming back, I am sorry, ठीक है ना। कुछ चीजें तो इम्पॉसिबल हैं और ये बर्दाश्त करना पड़ेगा। बहुत से लोग इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं, उनका दिल तैयार नहीं। मान लें, सरफेस में मान लें, लिप सर, लिप सर्विस या हाँ, but they don't really believe it. They चाहते कि होगा ये। उसके फायदे भी हैं, इन्वेंशन ना करे आदमी। अगर थॉमस एडिसन इस पे करता तो कहता है चले यार तेल खत्म हो गया सो जाओ। नहीं, उसने कहा मैं तो बत्ती जला के दिखा दूंगा साले को। So one problem is some things are impossible and we have to live with it. उसके बाद दूसरा बहुत ही, जैसे पंजाबी में कहते हैं, बहुत ही कुत्ता प्रॉब्लम है दूसरा। दूसरा है कि some things are possible but they are prohibited. हाँ, ये भी एक खतरनाक चीज है। बहन से शादी नहीं होगी आपकी, हम्म, नहीं होगी ना?
हम्म सही सही नहीं होगी।
हाँ देखिए, मेरी भी नहीं हुई।
हम्म
वरना <coughs> सच सच बात यह थी कि मेरे लिए दुनिया में कौन सी सबसे अच्छी बीवी हो सकती थी मेरी माँ के अलावा। पढ़ी लिखी थी, साड़ी पहनती थी, बढ़िया बिंदी लगाती थी, English literature, Urdu literature, Freud भी पढ़ा हुआ था। मेरी शादी उनसे होनी चाहिए थी, लेकिन वो कमबख्त मेरे बाप ने पहले कर ली उनसे शादी, तो इम्पॉसिबल भी हो गया और प्रोहिबिटिव भी हो गया, ठीक है ना। तो ये प्रॉब्लम्स इंसानों के, all human beings have same problem, they are struggling with impossibilities और prohibitions. The prohibitions may be different in different cultures. कोई कहता है गाय मत खाओ, कोई कहता है सुअर मत खाओ। Prohibitions are there, different prohibitions, but prohibition always there. अब इसके solutions क्या हैं वो different. So if we say the problems, the problems and the needs are same in human beings, the wishes and solutions are different. Therefore, all of us are exactly alike and utterly different. ये लंबा जवाब हो गया, थोड़ा बोरिंग भी हो गया सर।
बढ़िया है,
हाँ बताइए
आ, नमस्ते, मेरा नाम कुलदीप है।
जी।
आ, सपनों पर बात करना जी
I am सॉरी, अच्छा उसके बारे में तो मैं कुछ नहीं कर सकता, वो तो आपको you have to अपने बाप से बात करनी पड़ेगी आपको।
सपनों के बारे में बात करना चाहता हूँ।
जी
और जैसे ये कि आ, सपनों में हिडन मीनिंग खोजने की एक आदत हो जाती है।
सही, अच्छी आदत।
आ, पता नहीं वो होता है या नहीं। कई बार सपने आ, इस किस्म के अजीब व गरीब होते हैं कि आ, मेरे सपनों में कई बार मेरा बचपन का एक दोस्त जिससे मैं बरसों से नहीं मिला हूँ, वो रावण वाली फैंसी ड्रेस पहन करके पी एस फाइव पर गेम खेल रहा होता है।
और पी एस फाइव एक
किस चीज पे? अच्छा,
वीडियो गेम
वीडियो गेम का एक डिवाइस है। उसके ठीक बगल में मेरा एक सहकर्मी जिससे मैं आज ही मिला, वो बनियान पहना हुआ है और मुकुट पहने हुए है और मैदे में पानी मिला करके पी रहा है। पीछे सड़क पर पानी भरा हुआ है और कोई एक अंकल जिन्हें मैं जानता हूँ पर अभी उनका नाम याद नहीं आ रहा है, वो दौड़ते हुए आते हैं और उस भरे हुए सड़क के पानी में अटखेलियाँ करते हुए निकल जाते हैं। अब इसका कोई मीनिंग हो सकता है भला या हो सकता है?
देखिए, अब इसमें दो बातें हैं ईमानदारी से। आपके ड्रीम पे तो मैं कमेंट नहीं कर सकता और नहीं करूंगा, क्योंकि मैं क्यों, दो वजह हैं। एक, मैं आपको जानता नहीं हूं कि ड्रीम को समझने के लिए कोई फॉर्मूला नहीं है कि अगर मैं ड्रीम करूं कि मेरे लिविंग रूम में काली बिल्ली बैठी है और ये ड्रीम करें कि मेरे लिविंग रूम में काली बिल्ली बैठी है और वो ड्रीम करें मेरे लिविंग रूम में, तीनों के डिफरेंट मतलब हो सकते हैं। It depends करता है कि बिल्ली से हमारा क्या रिश्ता था। हमारी मेंटल इमेजरी में, हमारे मेंटल कंप्यूटर से निकल रही है ना वो बिल्ली, बिल्ली से हमारा क्या वास्ता था, काले रंग से हमारा क्या वास्ता है, लिविंग रूम से हमारा क्या वास्ता है, and so on so forth. So नतीजे के तौर पे फॉर्मूले इंटरप्रिटेशंस नहीं है। सात ड्रीम्स ऐसे हैं जो यूनिवर्सल हैं, उनको तो जाने दें, लेकिन ये जो ड्रीम आपने बताया, और ऐसा ही ड्रीम किसी को भी आ सकता है, मुझे भी आ सकता है, कि उसमें इतने इंडिविजुअल मीनिंग्स हिडन है कि वो इंसान को जाने बिना अच्छी तरह से और इंसान से ये सुन के कि कल रात में, कल दिन में क्या हुआ था और आज क्या हो रहा है तुम्हारे साथ, जब ये ड्रीम मुझे सुना रहे हो, उस कॉन्टेक्स्ट में, उस नैरेटिव में ड्रीम एक बीच का हिस्सा है। समझ लें फिल्म में एक गाना है, फिल्म चल रही है, गाना हुआ, फिल्म चल रही है, तो वो गाना आइडियली, आइडियली जैसे पहले होता था, वो गाना फिल्म की कहानी को एडवांस कर रहा है। उसी तरह से ड्रीम को समझ लें। Dream is a variety of thinking, a variety of thinking codified and disguised and symbol, uh, symbolized, but nonetheless, of course it's meaningful. Of course it's meaningful. But one can only <coughs> understand the dream only if one knows the person very well. Formulaic नहीं है। तो आपके ड्रीम को समझने के लिए आपको समझना जरूरी है।
अच्छा, इस जी इस इसमें एक अगला सवाल ये कि क्या इसमें सायास कोशिश करके सपनों में दखल दिया जा सकता है क्या? मिसाल के तौर पर मैंने, मेरा एक दौर ऐसा रहा कि मैंने कहा कि आज मैं कुछ सोचना शुरू करता हूँ और वो एक कहानी सोचते हुए जिसमें कुछ असली किरदार होंगे और कुछ फिक्शनल, और देखता हूँ कि वो कहानी मुझे कहाँ ले जाती है।
हम्म।
वो कहानी सो बढ़ते बढ़ते सोचते सोचते मैं नींद के आगोश में आ गया और जब मैं सुबह उठा तो मुझे ऐसा लगा कि वो कहानी चल रही थी सबकॉन्शियसली भी, और अगले दिन मैंने उसको फिर से वहीं सोचना शुरू किया वेब सीरीज़ की तरह, सीक्वेंशियल ड्रीम्स की की बात कर रहा हूँ, तो वो फिर से एक एपिसोड बनता गया। तो इस तरह से मुझे लगा कि मैं अपने सपनों को बुनने में एक समय तक स्टीयरिंग अपने हाथ में रख पा रहा हूँ और उसके बाद अपने सबकॉन्शियस माइंड के हवाले कर दे रहा हूँ और वो संभाल ले रहा है।
जी,
ऐसा संभव है? ऐसा मतलब या कोई खुशफहमी हुई मुझे?
आप, मतलब आप नहीं नहीं, एक तो अगर आप कह रहे हैं कि ऐसा हुआ तो ऑलरेडी संभव है, वरना कैसे होता, राइट?
मतलब
तो अनलाइकली, बट ह्यूमन माइंड में कोई चीज का सरप्राइज नहीं है, कमाल की चीजें हो सकती हैं। इंसान इतनी कॉम्प्लेक्स चीज है कि समझना मुश्किल है इंसान का, और हैरत होना ख़त्म हो जाती है हल्के हल्के इंसान के बारे में। इतनी मोहब्बत और इतना कमीनापन, क्रूअल्टी इंसान दिखा सकता है। आदमी है, बिल्ली है उसके पास, उसने सोचा कि अगर मैं अपनी, अपनी बिल्ली जिससे मोहब्बत करता है, कि बिल्ली को मैं अगर सामने के फ्रंट यार्ड में गाड़ दूं और सिर्फ सर वैसे निकालूं, बिल्ली का जिंदा रहे, तो क्या ये लॉन मोर से इसका सर काटा जा सकता है या नहीं? तो उसके बाद अपनी बिल्ली को रखा उसने और लॉन मोर लाया और बिल्ली का सर काटा। अब ये इंसान क्यों करेगा, ठीक है ना, उसके पीछे हजार वजह होंगी, लेकिन आदमी को यकीन नहीं आता कि इंसान ऐसा भी काम कर सकता है। लेकिन जैसे रिपोर्टेड केस, तो anything is possible in human mind, is so complex and so full of surprises.
मेरे पास एक बिल्ली है वैसे घर में, लेकिन
ये म, ये मत कीजिएगा उस बिल्ली के साथ, वरना मेरी और आपकी फिर जो है कभी मुलाकात नहीं होगी।
नहीं नहीं, मुझे बहुत प्रिय है, उसका नाम बोसा है।
क्या हुआ?
मुझे बहुत प्रिय है मेरा बिल्ला, उसका नाम बोसा है।
अच्छा, मैं आपको एक और बता दूं, उर्दू के बहुत मशहूर शायर थे मीर तकी मीर, गालिब से कोई सौ साल पहले, तो उनकी भी एक बिल्ली थी, उस बिल्ली का नाम था मोहिनी, और मोहिनी बिल्ली के बारे में उन्होंने बड़ी अच्छी नज्म लिखी है जो आपको अपने बिल्ले को सुनानी चाहिए।
जी जी। हाँ, वो सुनता है ध्यान से वैसे।
सुनेगा, क्यों नहीं सुनेगा, आपका है।
एक चीज और बस सपने पर आखिरी, कि मतलब मेरे, मेरा अपना ये तजुर्बा है और साथी लोगों का इससे अलग हो सकता है, कि सपने में जो आप देख पाते हैं मन की आंखों से या जो भी कहें, आपको चीज़ें दिखती हैं, रंग आप पकड़ पाते हैं, आपकी साइट काम करती है, आप स्पर्श भी महसूस कर पाते हैं, टेक्सचर, कि मैंने ये चीज़ उठाई, ये खुरदुरी थी और ये तो एक दोस्त को गले लगाया, उसका सिल्क का कुर्ता बहुत ही है ना चमक रहा था, हाथों पे महसूस हुआ, लेकिन मैंने गंध नहीं महसूस की क्या कभी? तो ये क्या मेरी अपनी निजी बात है या ये इन जनरल थोड़ा डिफिकल्ट है?
नहीं नहीं, गंध भी हो सकती है, हाँ यकीनन, क्यों नहीं।
हो सकती
और सपने के बाहर तो माशाअल्लाह से हिंदुस्तान में बहुत है, लेकिन ये कि <laughs> सपने के अंदर भी, सपने के अंदर भी हो सकती है। मैं ट्रॉमेटाइज्ड हो गया साहब, क्योंकि मैं ठहरा हुआ इंपीरियल होटल में, नहायत बढ़िया होटल है। मैं गया एक जगह, नाम तो नहीं लूंगा, दरियागंज में किसी जगह गया, ऑफ ऑफ,
हाँ डॉक्टर साहब एक चीज़ बताएँ, एक जब हम लोगों ने ये न्यूज़ रूम से भी पूछा कि आप लोगों के क्या सवाल हैं, तो कई सवाल आए, इसमें बहुत लोगों के सवाल बचे होंगे। मैंने वो बोला था कि जो सवाल बच जाएंगे, मतलब एक अपने लिए बचा कर रखना और कुछ मुझे दे देना, तो उसमें एक, उसमें का एक सवाल है कि जैसे आपने पिछली बार भी बताया था कि आप, कि आप तीन चार मिनट में एक गज़ल लिखते हैं और अक्सर तीन चार बजे सुबह।
आमतौर पे। जी।
मैंने बहुत सारे सरियलिस्ट मूवमेंट, मूवमेंट के भी राइटर्स को ऐसे सुना है कि तीन चार बजे सुबह का समय, जो बहुत सारे मैं प्ले राइट्स को जानता हूँ यहाँ पर, वो लोग भी नियमित उठकर चार बजे लिखते हैं।
जी।
तीन चार बजे के बारे में एक ये बात भी है कि थोड़ा सा पैरानॉर्मल टाइप का भी कुछ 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 बातें हैं, लेकिन it is not evident या कुछ उसके पीछे सबूत नहीं। ये तीन चार बजे की गुत्थी क्या है? 3am thoughts क्या है? 3am thoughts?
इसमें कुछ ना कुछ, there must be some role, there must be some role of brain physiology that you have had sleep, you have had a few dreams. In the dreams, you have already worked out something, you know, and maybe a second wave of dreams, one set of dreams, another, maybe a third. So some problem that the mind is working on has been partly solved, and therefore it has now become manageable to be expressed in a poem. That's one possibility. जैसे कि हिंदुस्तान के पार्टीशन के बारे में, apart from a few blips when the partition was happening and right around that, उसके बाद the topic went underground for about 50 years. 50 साल के बाद फिर उसको फिल्में, प्लेज, पोइट्री ये सब शुरू हुआ कि वो 50 साल चाहिए थे इंसान को फिर से मजबूत बनने के लिए कि अपने दुख को देख सके। ज़्यादा दुख होता है तो उसमें तो शायरी नहीं हो सकती, तो दुख की एक मैनेजेबल अमाउंट हो तब होती है शायरी। तो मेरे ख्याल से उसका कुछ संबंध है इस बात का। अब फिर उसमें वही वापस आता है इडियोसिंक्रेटिक कि 3 बजे का वक्त जो है, चाहे वो रात में हो चाहे दिन में हो, मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि my mother died at 3 PM. So because my mother died at 3 PM, 3 PM is very important to me. Now this is an idiosyncratic response. So for me to write at 3 PM may not mean the same thing as him for write 3 PM. So again, there is a specificity of things and there's a commonality of things. And that's why we cannot make broad statements about human behavior. Human behavior is very complex. And like I'm practicing, uh, psychiatry for over 50 years, I still can come across a problem, a, solu-, a, a, a conflict, a behavior that I've never ever heard of. It's possible still, 50 साल के बाद।
अ, सलमान साहब, मेरा एक छोटा सा एक सवाल था कि आपने एक जगह बात की थी किसी बातचीत में कि मेल और फीमेल फ्रेंडशिप्स के अंतर पे, कि female friendships are more emotionally intimate, जबकि मेल फ्रेंडशिप्स बहुत सतही किस्म की बातचीत होती है ज़्यादातर। तो ऐसा क्यों है कि मैं मान लीजिए अपने किसी मेल फ्रेंड के साथ बैठूंगा तो आईफोन 16 या किसी आईपीएल मैच या किसी दुनिया गाड़ी की बात करेंगे हम, हम में वो डेप्थ क्यों नहीं आ पा रही है, क्या रीज़न है?
इसका रीजन मेरे ख्याल से <clears throat> it has to do with the way we are acculturated as boys, you know, that in most patriarchal societies, and most societies are patriarchal, we are groomed as boys to be outward going, action oriented, goal oriented, and accomplish things. That is more important than the feelings, you know, and relationships. And while women are closer to each other and more context related, they're more context related. For example, if a man and woman, husband, wife, that's why it's not advisable. I, I don't know whether you're married or not. Don't go grocery shopping with your wife. It's a painful experience for both parties. I'm not only saying for me, or any shopping, any shopping. Because men do buying, women do shopping. Those are two different phenomena. These are entirely two different phenomena. Now imagine man and woman go to a department store <clears throat> and they've decided that the New Year is coming and they need to buy some beautiful champagne glasses. So the man enters and says to the counter, excuse me, where would I find champagne glasses? There's a fourth floor. So he immediately goes, presses, chalo, chalo, chalo. Meanwhile, the wife is looking at sweaters. तो कहता है कि डार्लिंग तुम्हें स्वेटर खरीदना है? नहीं नहीं, I'm just looking. So he's totally puzzled. Why is she looking at sweaters? हम तो शैंपेन ग्लास खरीदने आए थे. Then they go up. Then the man buys champagne glass. उसने खरीदा. कहना अच्छा यार ये ले. <coughs> Should we take this one? Should we take this one? They discuss. हो गया. Uh, please uh, give us a bill. You know, let's go home. I'm very tired यार. अब वो थक गया. अब उसे घर जाना है. He wants to go home. क्योंकि उसका तो काम खत्म हो गया. बीवी जो है वो देख रही है अभी उधर रिस्ट वॉचेस, जब तक वो बिल बना रहा है तो वो कहता है रिस्ट वॉच तुम्हें लेनी है मैं ले देता हूँ। कहते नहीं मैं देख रही हूँ। देख क्यों रही हो? उसके बाद तीन महीने बाद, three months later, one Sunday afternoon the phone rings and Kapoor uncle का फोन आता है कि मेरा बेटा जो है मुनीश वो गुजर रहा है तुम्हारे शहर से, दो घंटे के लिए रुकता हुआ जाएगा तो मैं नमस्ते करके। सो now you से अरे यार घर में कोई चीज़ होती थी मुनीश आ रहा है उसको दे देते। बीवी कहते हैं मैंने जाके वापस स्वेटर खरीद लिया था बाद में। This is the thing, you see, this is different ways. ये this is become very fashionable to think men and women are alike. They are alike, of course, like all human beings, like black people, white people, Chinese people, Indian people, Jews, Christians, Muslims, Hindus. Of course, we are all alike, but we are also different. And there's certain differences, morality ke differences. There, there's an experiment that you take eight boys of eight to ten years of age, put them in a room and say, Mommy and Daddy are going away, you stay in this room. We'll be back in two hours.
It's impossible. One of them will somehow get out of the window, break the window, open the window, pry the window, and be out. They're not going to stay in that room. They're going to open, break the door open somehow or the other, and they'll go. You tell eight girls to stay in the room, they'll stay in the room. There are experiments like that. There's experiments that they have eight-year-old girls and a five-year-old girl, eight-year-old boys and a five-year-old boy. And they say, go play a game. Within 10 minutes, the five-year-old boy is crying. They don't want to involve him. The eight-year-old are playing and वो five-year-old को निकाल दिया. ये तो गधा है, इसको खेलना नहीं आता, तू बैठ जा वहां जाके. वो रो रहा बेचारा बच्चा. आठ साल की लड़कियां हैं, वो उसको भी कुछ दे देंगी थोड़ा सा, तुम ये करो तो इसका ऐसा कर देंगे. They'll involve, you know. There are experiments of all this studied, you know, that uh, morality. आपकी बीवी का बच्चा हो रहा है and you looking for a parking space. अरे यार, leave the car anywhere. Sorry, मैं कि हाँ, सॉरी सॉरी सॉरी, कि बच्चा हो रहा है आपकी बीवी को, she is in labour, park the car anywhere, why you looking for a parking space? नहीं, ये प्रॉपर नहीं है यहाँ गाड़ी पार्क करना, क्या कर रहे हो यार? उससे आप अपने आप को बहुत मॉरल भी समझ रहे हैं कि मैं कितना शरीफ आदमी हूँ। शरीफ हो, बीवी बेचारी पेन में चिल्ला रही है, शराफत है तुम्हारी। माँ हो, माँ का बच्चा ब्लीड कर रहा हो, she leave the car in the middle of the road. तो ये रूल की फॉलोइंग, ये गोल का अकॉम्प्लिशमेंट, इसीलिए that's why men can write more. They are ruthless, you know, they are ruthless. Some people in this room know, you know, that when they are writing, they say, sweetie, will you eat food, darling? Food? Don't, don't, I'm writing. Darling, we are getting late. I'm writing. You know, the guests are about to arrive. I don't care. Guests can go, you know, screw themselves. I'm writing. This kind of a non-relational ruthlessness towards a task is not typically characteristic of women. But then we have to add a further caveat. We can't also say somebody is 100% man and 100% woman. ऐसा कैसे हो सकता है? हमारे अंदर माँ भी है, बाप भी है, इनके अंदर माँ भी है, बाप भी है। I am very maternal in many ways and very feminine in many ways. You see, that is part of the reason I think people get addicted to me. You know? ये आपने मिस कर दी पंच लाइन, इतनी जबरदस्त थी। मैंने कहा that's part of the reason why people get addicted to me, कि उनको मिलते हैं एक टिकट में दो तमाशे, एक टिकट में दो तमाशे। ये आपको पता है एक टिकट में दो तमाशे क्या चीज है? ये हमारे जमाने में, अब यहाँ तो शायद वकास भी मुझसे छोटे हैं, सौरभ भी, सौरभ भी मुझसे छोटे हैं, वरना ये कि हमारे जमाने में कभी-कभी जगत सिनेमा था एक वहां पे लखनऊ में, अमीनाबाद में, अभी भी है, अब नहीं है, अब हम रह गए वो जगत सिनेमा नहीं रह गया। तो वहाँ पे कभी कभी होता था, it would be written in front of the movie hall, एक टिकट में दो तमाशे। उसका क्या मतलब? You see the movie but during the interval some people will come and dance on the stage. हाँ, तो आपको नाच गाना भी दिखाई देता था। वो उसको बोलते थे जिंदा नाच गाना। तो मरे हुए क्या मुर्दे नाचेंगे? हैं? सुपरफ्लुअस ऑफ लैंग्वेज कि मूवी फिल्म देखी है और जिंदा नाच गाना, एक टिकट में दो तमाशे।
डॉक्टर साहब, ये जो सवाल था उस पर फॉलो अप था, नहीं तो माइक उधर ही रहता। मैं बस ये जानना चाह रहा हूँ कि जैसे अभी आपने बोला कि जेंडर जो है वो एक जगह रोल करता, मतलब प्ले करता है। अभी हम लोग खूब कॉन्वर्सेशन करते हैं जेंडर फ्लूइडिटी के बारे में कि ये अगर आपके चूंकि जो आपने बात बोली, जो इवन जो एक्सपेरिमेंट है आठ साल की बच्ची के साथ, चूंकि वो बचपन से एक अपनी माँ को नर्चर करने वाली के तौर पर देख रही है, उसकी वही साख और उसकी छवि उसके मन में है, इस वजह से वो ऐसा करती है और अपने पिता को वो जो बच्चा इमिटेट करने की कोशिश कर रहा है इस वजह से करता है।
जी।
तो मैं बस ये जानना चाहता हूँ कि क्या वाक, क्योंकि हम लोग बहुत इस तरह की कॉन्वर्सेशन जेंडर और सेक्स पर, तो यहाँ पे मतलब ये जो आप बात कर रहे हैं वो उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है जो मॉडर्न सोसाइटी अभी अब जो डिस्कोर्स चल रहा है, तो उसके मतलब क्या वो बायोलॉजिकल है या कंडीशनिंग पे?
या नहीं, दोनों चीज नहीं।
एक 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 चीज़ और जोड़ देता हूँ सवाल में, फिर ये मेरा भी पूरा हो जाएगा।
हाँ, या yes yes,
जैसे एक, कुछ बाइसेस या स्टीरियोटाइप्स कहे जाते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर महिलाएं अच्छी ड्राइवर नहीं होती। अब इसके पक्ष में कई लोग ये दलील देते हैं कि ऐतिहासिक तौर पर आप देखें तो महिलाओं ने कोई ऐसी हैवी मशीनरी वर्क या कोई वाहन चलाने का काम किया नहीं है, तो मनूवरिंग जो है जेनेटिक्स में उनको मिली नहीं है। जो पक्ष में दलीलें देते हैं वो ये कहते हैं। जाहिर है जो मॉडर्न वैल्यूज़ हैं वो वो मानती हैं कि नहीं ऐसा नहीं है और महिलाएं एफ वन कार भी चला रही हैं। बट psychoanalyst के नज़रिए से इसको बताइए कि क्या ऐसा है कुछ चीज़ें कि जेनेटिकली ये संभव नहीं था या मुश्किल था महिलाओं।
this question as far as my family is concerned is extremely opposite. My wife is far better driver than me. She can back a car 200-500 gaz, 500 yards without, you know, and park a car in a narrow space, parallel park, etc., etc. You know, she's far, far better driver than me. But again, I mean, these are individual things and all. But both things apply, the acculturation, the childhood uh, uh, transmittal of social norms and expectable norms and ideals. उसके अलावा डार, डार्विन भी बेवकूफ़ तो नहीं था ना बेचारा, वो भी एक अक्लमंद आदमी था, तो उसके भी है बायोलॉजिकल चक्कर भी तो है ना इसमें कि ये जो थिंकिंग है contextual versus focal, this comes from hunter gatherer societies, you know, कि आप एक आदमी है उसको इसको बकरी को मार के खाना है हिरन को, तो उसको तो हिरन पे अटेंशन चाहिए ना, वरना खाना कहाँ से आएगा। और लेकिन जो उसकी बीवी जो प्रेग्नेंट है उसको न सिर्फ अपनी बॉडी का ख्याल करना बल्कि ज़्यादा का भी ख्याल करना, इसको सांप काट लेगा तो सांप का भी तो देखना, उसको इधर उधर से आ जाए काट ले, वो हिरन को, को मारने से पहले सांप उसे काट के मर गया। तो she has to have a broader attention. तो इसमें there are Darwinian angles to all this, you know. And as I said कि मर्द औरत हंड्रेड परसेंट तो सेपरेट हो ही नहीं सकते हैं भाई, क्योंकि हमारे अंदर दोनों है ना। तो हमारे अंदर माँ भी है, बाप भी है, चाचा भी है, चाची भी है, नाना भी है, नानी भी है, दादा भी है, दादी भी है, हमारे अंदर मौजूद। So I mean there are things that I do that are like my father, and there are things that I do that are like my mother. और being, I mean not only doing, where we one doesn't even know and recognize, you know, only दूसरे रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। कह रही है तो तुम्हारे अंदर जो है फादर की बात है तुम्हारे अंदर, या ये तुम्हारे अंदर मदर की बात है। And all of us are somewhat masculine, somewhat feminine. They are maternal fathers, they are paternal mothers. And especially जब अगर फादर ना हो तो the mother has to become like a father, father mother ना हो तो father has to become like a mother. These are internal fluid states.
हाँ, सर मुझे
शायरी में, शायरी में कितनी जगह से शायरी करता आदमी। Yes please.
अ, मुझे स्कूल से निकले हुए दस बारह साल हो गए, लेकिन आज भी ये होता है कि हर मार्च में विदाउट फेल मुझे नाइटमेयर्स आते हैं एग्जाम को लेके कि मैं कुछ लाना भूल गया, पेन लाना भूल गया, या मैथ्स के एग्जाम में वो पढ़ना भूल गया।
हाँ हाँ, ये कॉमन एग्जाम।
तो मेरे कुछ दोस्तों से भी बात हुई, एक मेरी एक फ्रेंड है, मैं उनका नाम नहीं लूँगा कैमरे पे, और उनकी जो वो जब बचपन में थी तो she was अटैच्ड।
मैं नाम ले लूं उनका
<laughs> नहीं नहीं, ये थोड़ी वैसी मेमोरी।
अगर मुझे इजाजत हो तो।
<laughs>
अच्छा, then
तो she lost someone, काफ़ी अटैच थी उनसे दिसंबर के महीने में, और आज भी दिसंबर आता है तो वो मुझे बताती हैं कि she doesn't feel good good बहुत अनहैप्पी फील करती हैं। इसके पीछे क्या रीज़न है, क्या साइकी है?
this this is called anniversary reaction. Anniversary reactions are any important event, traumatic event that happens. When the cycle comes back in the year, the mind is recording and mind is aware of time. Time is one dimension in the mind. At least in the conscious part of the mind, time is an important dimension. So there are anniversary reactions. For example, if uh, my father died at age such and such, the day I become that age, I'm aware that I'm now becoming, in a way, living more than my father, and that is going to create emotions. You know, same thing, the day we fell in love, the day we uh, broke up with somebody. These are important events, and they play an important role uh, in even the end of the year. Erikson writes about this, that साल के आखिरी सात आठ दिन में जो फीलिंग्स होती हैं और साल के पहले पाँच छः दिन में जो फीलिंग होती है, वो जो वो फीलिंग <coughs> मिड मिड ईयर में नहीं होती। So time is a variable that affects one.
Hello Salman sir, मेरा नाम खुशी है। मेरे दो तीन दो तीन छोटे छोटे सवाल हैं। मेरा पहला सवाल ये है कि क्या अनकंडीशनल लव एग्जिस्ट करता है आज की डेट में? और मैं ये सवाल इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि मैंने नोटिस किया है कि जब भी जैसे हमारे पेरेंट्स हमसे प्यार करते हैं, उनकी भी एक मतलब गिवन कंडीशन होती है कि ये हम हमें आ, हमारे को सेफ रखेगा या हमारी आगे जाके सेवा करेगा। आप भले ही अपने पार्टनर से प्यार करते हो तो उनकी एक कंडीशन होती है कि हमें इमोशनली प्रोवाइड करेगा या फिजिकली प्रोवाइड करेगा, कैसे भी। तो वो एक कंडीशन हमेशा एग्जिस्ट करती है। तो अनकंडीशनल लव क्या एग्जिस्ट करता है?
डॉक्टर बिफोर you respond, आज शाम को जब आप घर जाएँगी तो माता जी को बता दीजिएगा कि इस तरह की एक क्लिप आने वाली है जिसमें मैं बुढ़ापे की सेवा का प्रॉमिस कर आई हूँ, और दूसरा सवाल वो तुमसे पूछेंगे कि तुम्हारा पार्टनर कौन है।
<laughs> Unconditional love exists between a mother and a baby till the time baby is about 8 months old, and then it never appears again.
Please
आठ महीने तक तो रहता है, सात आठ महीने तक, जब तक बच्चा क्रॉल नहीं करना शुरू करे। जहाँ उसने क्रॉल करना शुरू किया, कंडीशंस आ गई। अरे अरे ये यहाँ मत छूना, अरे अरे फेंको मत इसको। Conditions begin. Toilet training, toilet training बड़ी चीज है, सोचिए जरा। इसे अब आप लोगों को आदत हो गई तो आप सोचते हैं कि one should go there to pee. आप पहले तो ऐसे नहीं करती थी जब एक साल की थी आप, कि कोई कमरा ढूंढे जाके दरवाजा बंद करे तब पी करे। आपका जब हुआ सोफे पे बैठ के कर दिया, आराम था। One can pee and shit any place when you are one year old. लेकिन अब, अब मुश्किल है, अब ये तो ढूंढना पड़ेगा, excuse me where is the loo here. अब एक आफत है। तो टॉयलेट ट्रेनिंग से तो बड़ी कंडीशन ही नहीं जिंदगी में, ठीक है ना। It is not कुत्ते को, बिल्ली को, घोड़े को, घोड़े पे कभी तांगे पे बैठी हैं आप, तांगे पे देखें आप क्या क्या करता हो घोड़ा। तो नतीजे के तौर पे, और उनका भी करता होगा राणा प्रताप का, या most likely was not toilet train, Rana Pratap का घोड़ा कैसे। सो कंडीशन तो जिंदगी में हमेशा है, हर मोहब्बत में, चाहे वो माँ बाप की हो, चाहे बीवी की हो, मियाँ की हो, प्रेमिका की हो, प्रेमी की हो, दोस्तों की हो, हर चीज में कंडीशन। अगर आपको कहीं ये शक है कि फलां आदमी, ये लड़का जो है भूषण, ये आपसे अनकंडीशनल मोहब्बत करता है, तो आप ऐसा करें, इस मीटिंग के बाद मुझे दो मिनट मिले, मैं आपको दो तीन बातें ऐसी सिखाऊँगा, आप फौरन जाइए घर पे, एक दिन में निकाल के फेंक देगा आपको।
डन सर, डन।
सही है ना?
हाँ,
पूछेंगी क्या करना है, बता दूँगा।
मैं मिलूँगी आपसे।
हाँ, हाँ, हाँ। There is no such thing as unconditional love between adults. What is there is, there is an illusion and a gentlemanly agreement To say, you know, like I say to my wife, I love you unconditionally. And my wife says to me, I love you unconditionally, no matter I love you. I say, no matter I love you. But if I do A, B, and C, she'll throw me out in one day. If she does C, D, and E, I'll throw her out. But the beauty of this is that we will not test this. अब क्रिकेट में आप क्रिकेट खेल रही हैं, you are on the field, ball नहीं आ रही आपके पास, इसका ये तो मतलब नहीं कि आप जेब से आइसक्रीम निकाल के खाने लगे। You can start eating ice cream when you in test match. Ball आए ना आए, आपको वहीं खड़े रहना है। हाँ? आइसक्रीम खाओगी तो निकाल के अंपायर फेंक देगा, तो बीबी आइसक्रीम मत खाओ।
अ, सर मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि एक ना रेडिट पे अभी काफ़ी थ्रेड एक वायरल हो रहा था जिसमें एक इंसान ने अपना एनेक्डोट शेयर किया कि उसको अ, मतलब ऐसा आभास हुआ कि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी जी ली है, उसने अपने अपनी वाइफ को देखा, अपने बच्चे को देखा और मतलब चार पाँच साल वो अपनी ज़िंदगी के बिता चुका है और फिर उसका ध्यान एक ट्रायंगल पे जाता है, एक फोर
चार साल की उम्र में कैसे बच्चा पैदा हो गया होगा?
नहीं सर, मतलब अ, अ, शादी के बाद चार साल वो बिता चुका है।
शादी के बाद वो चार साल नहीं होते हैं, वो होते हैं आठ। अच्छा, then
अ, वो अपनी शादी के चार पाँच साल अ, बिता चुका है। उसका एक बेटा है, वो एक दिन सोफे पे बैठा है, वो एक फोटो को देख रहा है जिसमें एक ट्रायंगल है और उसका ध्यान उस ट्रायंगल पे जाता है and then snap he wakes up और उसको पता लगता है कि he has been in an accident for past two minutes और उस दो मिनटों में उसने अपनी पूरी मतलब ज़िंदगी जो है अपनी वाइफ के साथ वो देख ली है। तो इस पे न्यूज़ भी आई थी कि क्या ऐसा हो सकता है या ऐसा नहीं हो सकता, तो इसके पीछे की साइकी क्या है?
<clears throat> मैं पूरी तरह से सवाल आपका समझा नहीं हूं, which makes it easy for me to answer. ठीक है ना, अब मैं कुछ भी कह सकता हूं। ये जरूर होता है, this is often recorded phenomena कि when a person is coming very close to an accident and thinks that he might die or she might die, a very rapid review of life takes place. That brain has that capacity, and that phenomena is documented and, uh, uh, am-, amply confirmed. A rapid review of life can happen like this, like this, like this, uh, in a few, few seconds and few minutes. बाकी अब मैं समझा नहीं आप क्या पूछ रहे हैं।
सर मैं यही पूछना चाहती थी कि ये क्या ये पॉसिबल है या नहीं, मतलब
क्योंकि a quick review within a minute or two of entire life, yes. Under severe stressful circumstances, yes.
एक लास्ट सवाल मेरा है।
Last क्यों? और पूछें।
एक, अ, एक, अ, एक साइकोलॉजिस्ट, not psychologist पर एक थियोरिस्ट है, उनका नाम है हर्बर्ट मार्क्यूज, जिन्होंने Sigmund Freud की थ्योरी और कार्ल मार्क्स की थ्योरी को मिलाकर अपनी किताब लिखी थी।
Yes?
उन्होंने बात की थी कि कैपिटल, बढ़ते capitalism की वजह से लोग अपना एरोस खो रहे हैं। बाय एरोस ही मेंट कि वो मतलब अपनी not just erotica but अपनी क्रिएटिव एबिलिटी और अपनी फन करने की, अपनी लेजर करने की जो पावर है वो खोते जा रहे हैं। तो इससे एक आर्ग्यूमेंट ये निकलता है कि मॉडर्न प्रॉब्लम्स जितनी भी हैं, जैसे कि परवर्जन, रेप्स, करप्शन, इन सब का एक ही इनसिक्योरिटीज, ऐसी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं इन सब का एक ही रीज़न है, वो है capitalism. तो क्या आप इस बात से अग्री करते हैं? And if not then why?
The biggest problem in capitalism is that it creates false needs. It makes you feel and brainwashes you to think that you need something that you otherwise actually never needed. For example, you're sitting and watching a TV, and in the TV, there comes an ad of a TV which has a window. And you're watching it on your TV and you're enjoying it, but now you start thinking if I had that TV, then my life will be very good. So therefore now you say, I should take, you know, work some extra hours. And by that induction of false needs, each year the car models are changed. It's 2024, 2025. They change the grill a little bit, the light this way, the hood ornament this way. And you say, अरे यार मेरे पास तो 215 की गाड़ी है तो 224 की आ गई गाड़ी, 9 साल पर गाड़ी पुरानी हो गई. While the car is running completely fine. But you somehow feel that you should have it to feel cool, to feel with it, to feel, keep up with the Joneses, etc. तो उसकी वजह से क्या होता है कि जब ये इंडक्शन है फॉल्स नीड का, उससे लोग काम ज्यादा करते हैं। जब काम ज्यादा करते हैं तो बच्चे घर में इग्नोर होते हैं। जब बच्चे इग्नोर होते हैं तो वो उनके अंदर लालच और एंगर पैदा होता है। उससे सोसाइटी में वायलेंस ज्यादा होता है। उसको हाइड करने के लिए सेक्सुअल एक्साइटमेंट और सेक्सुअल परवर्जन ज्यादा होता है। और दूसरी तरफ से उसका पॉजिटिव आउटकम है इन्वेंटिवनेस ज्यादा होता है। दोनों चीज के देखिए, किसी भी चीज की सिर्फ बुराइयां नहीं होती हैं, हर चीज के अंदर बुराइयां भी हैं, अच्छाइयां भी हैं। तो उससे इन्वेंटिवनेस ज्यादा होती है। अब यूनाइटेड स्टेट्स में आप देखें कितने पेटेंट्स दुनिया में बनते हैं, कितने नोबेल प्राइज होते हैं। United States is always ahead because people are restless, people have got to do something, you know, and this restlessness. अब आपके ख्याल से Mahatma Buddha could have invented light bulb? Of course not. वो कहते भैया अंधेरा है, कितना अच्छी चीज है अंधेरा, है? दुनिया नहीं दिख रही, ज्यादा अच्छा है, it's a good thing. Buddha could not have invented light bulb. You know how many experiments Thomas Edison did to pass electricity through a material that it will remain, become hot, but not so hot that it melts, and became uh, incandescent. You know how many experiments? Find out. I, Google, I'll tell you, 66,000. मैं तो कोई पंद्रह के बाद कहता हूँ या भैया बहुत हो गया, अब चलो चल के दारू वारू पीते हैं, ये छोड़ो इसको। It needs madness to do this, right? So trauma के positive sides भी हैं, and capitalism has deleterious effects on the family, no doubt about that, because it induces false needs and pulls parents out of childcare into greater, uh, uh, amount of acquisition, meaning making money, making time away from family. You know? So it has negative sides, no doubt. That's why there are two things in USA. Remarkable violence, gun shootings, mass murders, you know, remarkable violence and remarkable creativity. Both things.
Doctor Akhtar, मेरा एक सवाल है, थोड़ा serious, I am sorry, but मैंने ये सवाल आपसे पूछने के लिए ऑलमोस्ट डेढ़ साल वेट किया है।
Ya Allah.
<laughs> जी, पिछली बार मैं थी नहीं।
अच्छा जी.
आ, अभी ट्रॉमा की बात हो रही थी और सपनों की बात हो रही थी, जैसे यमन ने भी अभी बोला था कि इनकी परिचित हैं दिसंबर के महीने में उनको ट्रॉमा फील होता है। आ, डॉक्टर, मेरा सवाल ये है कि I have lost one parent, मेरी जो रिमेनिंग पेरेंट है, my mother is still alive, मुझे बहुत रिकरेंट सपने आते हैं सुबह के वक्त specially that I have lost her. मुझे कोई फ़ोन करके बोल रहा है कि वो नहीं रही, और मुझे महीने में चार से पाँच बार ये सपने आते हैं सुबह के टाइम, और मुझे और ज़्यादा डर लगता है क्योंकि आपने भी सुना होगा हमारे यहाँ ये कहावत है कि सुबह के सपने सच हो जाते हैं, और मेरी आँख खुलती है एकदम धक से, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती मुझे कैसा लगता है और उस वक्त मेरी हालत क्या होती है। क्या कोई तरीक, मैं क्या करूँ, मैं क्या कोई तरीक़ा है इस चीज़ से डील करने का, कुछ कोई, कोई टिप है?
<coughs> See, again, I can talk personally. You know, it's, it's not <coughs> it's not possible to talk about your dream and your situation, because that will involve knowing you in a way that I don't. And I'll have to ask 20 other questions before I'm able to give a reasonably plausible answer. But I can say two general things. One that I found out just this minute, just 30 seconds ago, and I'll tell you what that is. And one that I knew before. There are six or seven, seven dreams that are universal, which means most of us, not that he has had all seven or I've had all seven, but between us, we have had all of them. These are universal dreams. That is <clears throat> the, the dream of flying, flying, the dream of falling, the dream of being chased, the dream of being naked or inoptimally dressed in public, the dream of examination, the dream of somebody loved dying, very loved person dying, and the dream of teeth falling out. Teeth falling out. These are seven universal dreams. Now, the reason I tell this to you, because a part of that is the death of a loved one. किसी बहुत ही प्यारे आदमी की भाई, बहन, माँ, बाप, उसकी डेथ हो गई। This is a universal dream. The main thing is that dream is never about a wish that this person should die today. It's not a, never about it. It's never about it. Just the way examination dream कभी उस एग्जाम के बारे में नहीं होता जो आप लेने वाले हैं, हमेशा उस ड्रीम एग्जाम के बारे में होता है जो आप पास कर चुके हैं। मुझे आते हैं कभी-कभी, अरे यार थर्ड ईयर मेडिकल स्कूल में फार्माकोलॉजी का टेस्ट हो रहा है, तो मैं भूल ही गया कौन सी medication, and I passed that exam years ago. You always dream of an, uh, exam that you've already passed. Same way, the dream of the death of a mother or father is not about today's hostility. That will be stupid to say that is a hostile dream about. No, no, not at all. It has different meanings. So I can't go into specificity, but one thing you should know, that relax, it's not about that. It's, it's not about her, and it's not about her death. The other, <clears throat> the other point which I just learned 30 seconds ago, many, I had never heard this kahavat, कि सवेरे के सपने सच होते हैं. That's a remarkable thing because there was a guy, his name was Alfred Morris. He never wrote any paper. He was a clinician, psychoanalyst, but he never wrote anything. And, uh, this is in the dictionary also. Uh, he just was a good teacher. And he had proposed a hypothesis, which now his students have written. It's called the Morris hypothesis. <clears throat> That the dream reworks itself overnight. एक बार, दो बार, तीन बार. By the time the fourth dream is, it is, the problem has been solved. And therefore, it is very likely that that action will take place in the day. It's called the Morris hypothesis, that the manifest dream of the last dream of the night is often acted out the next day. So ye to Hindustan, the India and psychoanalysis came together. So nice.
Sir, क्या सपने से हमारे नींद में खलल पड़ती है? मतलब ऐसा होता है कि अगर हम दो या तीन घंटे का सपना देखें तो दो और तीन घंटे की जो नींद है वो हमारी पूरी ना हुई हो, क्या ऐसा होता है?
There's a sentence in Interpretation of Dreams by Freud, which is, says the just the opposite of it. And that is, the dream is the guardian of sleep. The dream is the guardian of sleep. Meaning we dream so that we can stay asleep.
For example, for example, let suppose आपकी सौरभ साहब से होगी लड़ाई और आपके दिल में यह ख्याल आया कि एक चाकू इनको मारूं मैं और खून बहे और मजा आए मुझे देख के इनको कि इनको मैंने ऐसा मैंने मारा। अब आप तो कर नहीं सकती, शरीफ आदमी है, आप भी शरीफ आदमी है, वो भी शरीफ आदमी है, आपके बॉस हैं, आप नौकरी से भी जाएंगी, जेल में भी बंद होंगी, जेल में भी बंद नहीं होना चाहती हैं और इतने बुरे भी नहीं बेचारे। तो नतीजे के तौर पे अब आपने उस विश को दबा लिया, ठीक है, ये विश आपके कॉन्शियस माइंड से नीचे चली गई and you forgot about it. पांच मिनट के बाद कुछ और बात होने लगी, गुस्सा कम हो गया, बात खत्म हो गई। अब ये तीन बजे बात हुई थी, अब रात के ग्यारह बजे अब आप सोने गई। अगर आपके दिल में बात भी थी एक चाचा को खून करने की और दुआ करती थी ये जो भटनागर साहब हैं मर जाएं, तो नतीजे के तौर पे देखिए कितने कुत्ते you-, UP में पलने के नाम आते हैं ऐसे भटनागर, है नहीं? हाँ ये है? हाँ ये वहीं से निकलता है कंप्यूटर से, ये यूपी का कंप्यूटर है, माफ कीजिएगा, मेड इन लखनऊ। सो नतीजे के तौर पे अगर आपके कोई टीचर थे भटनागर साहब, आप चाहते थे वो मर जाएं, अब ये सौरभ साहब मर जाएं और भटनागर साहब मर जाएं, ये दो विशेष अनकॉन्शियस में जुड़ गई। जब ये जुड़ेंगी तो इनमें पावर आ गई, तो पावर की वजह से ये कहेंगे अब लेट्स गो do it. अब जो आपके ज़मीर सोया हुआ है, लेकिन जो माइंड है वो नहीं चाहता कि ये विश निकल आए, वरना तो नींद टूट जाएगी, जागना पड़ेगा आपको अगर if you are going to act on it. So as a result the mind creates a hallucinatory solution, a drama, a tableau in which the wish can be gratified in a disguised form so that you can stay asleep. So that is what Freud says, कि a dream is the guardian of the sleep. We dream so that we can stay asleep. Second thing, physiologically जो आपने बात कही वो correct नहीं है. Nobody dreams for two hours. You dream for maybe 10-15 minutes, about four times a night with the REM phase. You know, it comes and goes. And the beauty is how, uh, the brain circuits work and how the body has been made by nature, by God or whatever, that when we are dreaming, our body is completely almost paralyzed. Our only muscles move, our eyes, eye muscles. You know, that's what's called REM, rapid eye movement phase. But remaining body is paralyzed. When we are not dreaming, then we can move in the sleep. So it guarantees that we will not act out the dream.
Sir, hi.
Yes?
Sir, is there any way to control your overthinking, emotions and thoughts?
It's too broad a question. <coughs> It's too broad a question.
But overthinking can actually exhaust you.
It can, of course it can. But it's a very broad question because overthinking about what? About what? How did it start? What does it mean? How it is affecting? What problem is trying to solve or not solve? You know, and so on and so forth. तो उसके पीछे है ओवर ये तो सिम्टम है एक. It's just a symptom. And you know, symptoms are concern of patients. Doctors should not be concerned with symptoms. Willy nilly मजबूर है, चलो सर में दर्द है, अब गोली तो देना पड़ेगी ना, मरीज चिल्ला रहा मेरे पेट में दर्द हो रहा है, कुछ तो करना पड़ेगा। लेकिन हमारा इंटरेस्ट उसका पेट का दर्द नहीं है। I am not interested in his pain, I am interested in what's causing the pain. A good doctor should only be interested in pathology, not in symptoms. Symptoms we treat reluctantly.
There are sometime, there are some reasons behind overthinking. Sometimes there are no reasons behind overthinking.
There's nothing without any reason. The second statement I disagree. <clears throat> There's nothing without a reason. ऐसा तो हो ही नहीं सकता। काम है, इसके ऑपरेशंस हैं different, you know, the reason may not be overt and conscious, but there are reasons. Always reasons. The accidents happen sometimes, but most of the times not. Most of the time, the mind is doing something purposely. Sometimes the purpose is clear, sometimes the purpose is not clear.
Sir एक मेरा ये सवाल भी है कि आजकल ना डार्क ह्यूमर का कल्चर आ गया है कि मतलब लोग अपनी किसी भी बात को, अपनी इनसेंसिटिविटी को जस्टिफाई करते हैं कि ये डार्क ह्यूमर है। तो आ, मतलब वो कहाँ से उपज रहा है? Why are people inclining towards dark humour?
आप एक डार्क ह्यूमर की बात सुनाइए मुझे।
सर ये जैसे कि इंडिपेंडेंस डे वाले दिन जब आरजी कर हॉस्पिटल में भी मतलब एक रेजिडेंट डॉक्टर के साथ आ, हुआ था, तो इंडिपेंडेंस डे वाले दिन काफ़ी लोगों ने प्रोटेस्ट किया था और ये बात जो थी बहुत ज़्यादा तब वायरल भी हो रहे थे इंस्टाग्राम पे बहुत कुछ।
I know that's a horrible thing, yes.
तो एक लड़के ने मुझे मैसेज किया हैप्पी, और वो मेरा काफ़ी मतलब अच्छा दोस्त था तब तक, तो उसने मुझे मैसेज किया happy Independence Day if you have it lol. So he put a laughing emoji आगे, and I felt very bad.
Yeah, yeah, yeah.
I felt that, and I uh, told uh, this to him that this is not funny. तो uh, उसने कहा, मतलब उसने uh, यही जस्टिफिकेशन दिया कि हाँ it's funny, what's wrong with it. तो
It's a little hostile.
Little hostile.
सो सो मतलब ये इनसेंसिटिविटी जो है, ये डार्क ह्यूमर के पीछे मतलब ऐसा क्यों हो रहा है ऐसा?
<clears throat> अब इसमें देखिए, ये लड़का और लड़की की बात भी तो है ना इसमें, इसमें लड़के और लड़की की बात भी है, which touches upon sexuality and which touches upon misogyny, you know, so it's a complex topic, you know, uh, कि देखिए मिसोजिनी का भी कमाल है कि दुनिया में हर जगह औरतों के साथ बुरा ट्रीटमेंट, दुनिया में हर जगह, चाहे वो इतना हो, चाहे वो इतना हो, चाहे वो क्लियर हो, चाहे वो डिस्गाइज्ड हो, हर जगह है। दुनिया में औरतों के साथ नॉर्मल ट्रीटमेंट कहीं है ही नहीं, कहीं नहीं है। अमेरिका हो, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे फ्रांस हो, कोई कहीं इस तरह से उनको तकलीफ पहुंचाई जा रही है, कहीं इस तरह से, कहीं डिस्गाइज, कहीं ओपन, कहीं ज़्यादा, कहीं कम। लेकिन हमारे हिंदुस्तान का तो कमाल ही है, क्योंकि हम लोग तो बहुत ही यूनिक लोग हैं ना, कि हम तो जो काम करते हैं उसकी कमाल ही है कि हमने क्या कर रखा है। अब जैसे तालिबान है, तालिबान ने तो औरतों को जलील करके कुत्ता बना के बंद कर के रखा हुआ है। They are clear cut, they are clear cut. उनकी हेट्रेड जो औरतों के बारे में है वो साफ जाहिर है। हम हिंदुस्तानी जो हैं बड़े ज़बरदस्त हैं। एक तरफ हम रेप भी करेंगे, मर्डर भी करेंगे, खून भी करेंगे, सीटी भी बजाएंगे, पिंच भी करेंगे बस में, और ये सब करेंगे। और दूसरी तरफ देवियां हैं हमारी, सरस्वती, लक्ष्मी और you know Sita और दुर्गा और माँ। फिर माँ के लिए, माँ तो हम सबसे बड़ी चीज़ है, माँ, हे माँ, भगवान की सूरत क्या होगी, और माँ बहन के लिए मर जाएंगे, और ये सब, ये भी क्या है, आइडियलाइजेशन भी है और डिवैल्यूएशन भी। बाकी जगह सिर्फ डिवैल्यूएशन है। हमने दोनों चीजें मास्टर कर रखी। बहुत ही कमीने हैं हम और बहुत बुरे और बड़े मासूम भी बनते हैं।
हेलो सर, मेरा नाम विभावरी है। रियल वर्ल्ड में टेलीपैथी जैसी चीज़ एग्जिस्ट करती है?
It can, yes, not as often as we think, not as dramatic as we uh, assume. Of course, of course it does. Of course it does. There are times, see, पहले अब ये सोचिए, जबान कब ईजाद हुई? जबान कब ईजाद हुई? When did Freud is attributed to have said this? He didn't say it. He didn't say it. He said that he had heard, he had read it in a book and he had forgotten which book, which is interesting that he forgot. Perhaps created too much envy. He says it was in a British novel that I was reading that I found this sentence. Amazing. And जो फ्रॉइड के worshippers हैं, I'm not his worshipper, I'm an admirer. The worshippers बोलते हैं फ्रॉइड ने बोला है, फ्रॉइड ने नहीं बोला है। फ्रॉइड ने खुद ही लिखा है कि मैंने पढ़ा था कहीं कि the man who used the first curse word instead of throwing a stone, was the founder of human civilization. What a fabulous idea. It's not true, and it's not, one has to, doesn't have to be taken literally, but a good idea. So the point is, language has many purposes, right? But imagine there must have been a time that there was no language. In fact, in ontogenesis, there's phylogenesis and ontogenesis. Man's history and our own individual history. When we are 1 month old, 2 months old, we have no language. We have no language. I have a grandson, his name is Dante, you know, he has, um, no words yet, but that doesn't mean he's not thinking. आपकी बिल्ली है, ये तो गधी तो नहीं है ना, ये गधी है या बिल्ली है? सॉरी, है? बिल्ला, बिल्ला, सॉरी, गधा है या बिल्ला है? बिल्ला है ना, गधा तो नहीं है। गधा तो नहीं है। ये तो हम, ये तो हम लिटरली भी डिसाइड कर सकते हैं और फिगरेटिवली भी, मेटाफोरिकली गधा नहीं है वो। वो भी बिल्ली भी सोचती है, बिल्ला भी सोचता है, कुत्ता भी सोचता है, कुत्ता तो बहुत सोचता है। सो उसी तरह से एक जमाना रहा होगा हिस्ट्री में जब जबान थी ही नहीं। There must have been a time where there was no language. That didn't mean people didn't communicate with each other. And that way of communicating must be present inside of us. How can it not be? Your one day old self is in you. Your two day old self is in you. Your intrauterine self is in you. Same way, our prehistoric self is also in us. So in all human beings, there is a capacity for telepathy. There's no doubt about that. However, because we have become so addicted to spoken language and formal language that we rely more on it and we be-, have become suspicious of that. But yes, indeed. Yes, indeed. I think it's possible, perhaps not as dramatic, perhaps not as often, perhaps not as glamorized, and also not as mysterious. Not as mysterious. A dog knows, for example, आप अगर कुत्ता हो, I've had two dogs, Jackie and Majnu, you know, so <clears throat> Jackie नाम रखा था नकल में। हमारे एक कजन है, बड़ा अच्छा गाना गाते हैं, उनकी मदर की साइड से एक उनकी कजन थी मदर की, उनका नाम था जैकी। तो मैं छोटा सा था, थोड़ा फैसिनेशन था, मैंने फैसिनेशन भी किया, अंग्रेजी का नाम है यार, कमाल है, हमारे खानदान में एक अंग्रेजी का नाम भी होता है। तो जब कुत्ता मैंने पाला तो उसका नाम जैकी रख दिया उनकी ऊपर। अब अभी कजन को भी आज ही पता चला है, बैठे हुए हैं यहीं पे। तो अब इसके बाद क्या होगा अल्लाह बता। हाँ मजनू, हाँ तो वो तो माकूल नाम है ना, that's a good name for a psychiatrist dog, what else. So लेकिन वो कुत्ता सोचता है, ऐसा नहीं है कि कुत्ता नहीं सोच रहा। मजनू को पता है, मैं घर गया कि am I in good mood, I am not in good mood. And if you are not in good mood, the dog tries to make you in good mood, first nicely and then unknowingly.
You know? So yes, I think there are communications that happen between human beings that are wordless, wordless, and that are based upon intuitive knowledges of each other and such. This brings us full circle. कहाँ गए सौरभ साहब? छोड़ के चले गए हम लोगों को, छोड़ के, उनका बहुत हो गया। तो सौरभ साहब, where Saurabh साहब is started, uh, about my brother, this is precisely the thing. We are may meet or not meet sometimes, but we are also very close intuitively. We know each other very well. He knows what I will do and think. I know what he'll do and think. Uh, I know which joke he will laugh about and which joke he will not la- laugh about. He knows that. And we have this intuitive connection also. You know? So, uh, there are deeper connections than language and physical, uh, uh, exchange. Yes. So my answer is yes. I could have just said yes. लेकिन महात्मा बुद्ध के साथ ऐसा हुआ था एक बार, जब चले गए थे बीवी को छोड़ के बच्चे को, तो उसके बाद, अ, अ, मैंने सीकिंग आर्म्स, तो एक लाइन थी, खाना दे रहा था कोई, थी, ये लगे, जब पहुंचे तो उस औरत ने कहा कि आप तो मेरे हस्बैंड थे, नहीं? कहता हाँ था मैं। तो कहने मुझे छोड़ के चले गए, हाँ, और अपने बच्चे को, हाँ, तो जो ढूंढ रहे थे वो मिला जिसकी वजह से ग-, महल को छोड़ के गए। कहने हाँ मिला। कहने अगर महल में रहते रहते तो नहीं मिलता। कहने मिल सकता था। तो कहते फिर छोड़ा क्यों? कहने ये बात तो वहां जाके पता चली, ये बात है ना, ये बात तो वहां जाके पता चली। तो ये सारे जवाब देने के बाद फिर लगा मुझे यस ही कह देता।
हाँ, आपने अभी बोला कि माहौल थोड़ा सा गंभीर हो गया है।
हाँ, गुम-, नहीं गंभीर नहीं, बोरिंग।
हाँ हाँ, तो मैं, मेरा एक मासूम सा सवाल है और तो <laughs> और सवाल के बाद थोड़ा सा खिसनू
ये तो हम फैसला करेंगे। प्राण भी अपने आप को मासूम समझता था फिल्मों में। जी
मौसी मैं कुछ बोलूँगा तो बुरा ही बोलूँगा,
हाँ, क्या अच्छा कुत्ता डायलॉग था ये फिल्म, फिल्म खानदान में। कहने क्या नाम था उसका, अरे यार, ए, शंकर, शंकर तू भी तो कुछ बोल, तू क्यों चुप बैठा है? ललिता पवार, ऐसी आंख उनकी एक तरह से। तो कहता है चाची अगर मैं कुछ बोलूंगा तो कड़वा ही बोलूंगा। हाँ
तो आप ही निर्धारित करिएगा कि ये मासूम है या नहीं, पर ये मेरे सपनों से जुड़ा हुआ नहीं है। और ये मैंने एक किताब में पढ़ा था कि एक आदमी, उसको सपने आते हैं कि वो शादी करने जा रहा है और केला खाते हुए जा रहा है, तो सपने में केला खाने का क्या अर्थ हो सकता है?
हाँ,
इन जनरल पूछ रहा हूं मैं।
देखिए
सर ये प्राण वाला ही मासूम है।
इसके जवाब जो हैं कुछ पोर्नोग्राफी के करीब हैं, जिनका शरीफ लोगों की महफिल में देना मुनासिब नहीं है।
तो इस पे इस पे एक फॉलोअप जो ये है कि उस
अब देखिए, नहीं, अगर सीरियस बात करें, वो ये तो मजाक की बात की और मजाक में भी सच्चाई थी, ऐसा नहीं है, लेकिन अगर सीरियस बात करें तो इसके बाप का क्या केलों का खेत था, हमें तो पता नहीं है, ठीक है ना, कि उस पर पता चलेगा। या इसकी फादर जिद करते थे सुबह ब्रेकफास्ट में तुम्हें अकेला खाना जरूर पड़ेगा, we don't know his history, तो we can say you know. तो एक सिंबल को लेके उसके इमीडिएटली इन रिडक्शनिस्टिक वे उसके मतलब बता देना, ये ठीक बात नहीं है। आदमी को जानना पड़ेगा ना, उसके अंदर वो ड्रीम है, वो ड्रीम प्रोडक्ट है पूरे आदमी की। So we'll have to know more about that person.
तो जो जिस किताब का मैं जिक्र कर रहा था कि जिसमें मैंने पढ़ा, एवरीबडी लाइज करके उसका नाम है, और उसमें आगे दरअसल डेटा पे वो बात करते हैं कि आ, उन्होंने एक वेबसाइट का एनालिसिस किया जिसमें लोग अपने सपनों का जिक्र करते हैं कि तो उन्होंने कीवर्ड्स करके डाले कि केला या बनाना कितने लोगों के सपने में आ रहा है, ककम्बर कितने सपन, लोगों के सपने में आ रहा है।
जी।
तो और वो ये आर्ग्यूमेंट देते हैं कि केला जो है दूसरा सबसे ज़्यादा खाने वाला फल है और वो दूसरा ही सबसे ज़्यादा सपनों में आने वाला भी फल है, और जो खीरा है वो सातवां सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला आ, वो है सब्जी या फल, और सातवां सबसे ज़्यादा सपनों में आने वाला वो है। तो आप इस आर्ग्यूमेंट से कितना इत्तेफाक रखते हैं?
मैं बिल्कुल इससे इत्तेफाक नहीं करता
तो मतलब ये इसको अलग,
कि I think there is something to certain things symbolizing something, but not so fixatedly and not so specifically. It depends upon, जैसे मैंने बोला ना कि अगर मुझे काली बिल्ली का ड्रीम आए, आपको काली बिल्ली का ड्रीम आए, it can mean completely different things. You know, the dream depends upon the individual history and individual uh, lexicon of symbols.
तो ये उन सात सपनों में एक नहीं है कि
नहीं, केला खाना नहीं है। लेकिन एक बात है, आपने मुझे बहुत यूनिक एक्सपीरियंस दिया, मुझसे केलों की बात मेरे ख्याल से किसी ने की नहीं है।
हेलो सर, बहुत सारे कंपैरिजन्स में से एक कंपैरिजन ये भी होता है कि अक्सर लड़के अपनी वाइफ्स को अपनी माँ से कंपेयर करते हैं और लड़कियाँ अपने पति को पिता से कंपेयर करने लगती हैं। क्या ये तार्किक कंपैरिजन है?
Yeah, I mean, I don't understand what is the question.
अक्सर लड़के अप, हाँ।
नहीं सुन लिया मैंने। I am not deaf, I may be dense. Dense, dense और डेफ में there is a difference between being dense and being deaf. तो सुना तो था मैंने, समझा नहीं। अलग अलग चीजें हैं ना।
तो, तो फिर से कहिए जिससे समझ में आए। दे और दिल उनको जो न दे मुझको जुबान और। गालिब का शेर है, या रब न वो समझे हैं न वो समझेंगे मेरी बात, दे और दिल उनको जो न दे मुझको जुबान और। वही बात हो रही है हमारे आपके बीच में। मिर्जा गालिब हमारे आपके इक्वी डिस्टेंट खड़े हुए।
अक्सर ये होता है कि जब भी आर्ग्यूमेंट होता है हस्बैंड वाइफ के बीच में तो लड़की ये सोचती है कि मैंने तो अपने पापा को ये करते हुए देखा है, मेरा पति ऐसा क्यों नहीं कर रहा है।
हाँ,
लेकिन मैंने तो अपने पापा को देखा है, अपनी माँ के पति को थोड़ी देखा है कुछ भी करते हुए। तो क्या ये कंपैरिजन आपको लगता है कि किसी भी रिलेशनशिप में तार्किक होता है? क्या ये सही कंपैरिजन है या ये नहीं होना चाहिए?
मतलब इसको क्या ये हेल्दी कंपैरिजन है या ये अनअवॉइडेबल चीज़ है कि ये होगी ही होगी, वो ये पूछना चाहते
देखिए, अनअवॉइडेबल ज़्यादा है, हेल्दी का तो भरोसा नहीं है, क्योंकि भाई हमारे बाप जो थे वो 1915 में पैदा हुए थे, हम पैदा हुए 1946 में, हमारा बेटा पैदा हुआ 1975 में। सो डिफरेंट चीज़ें बदलती रहती हैं, लोग बदलते रहते हैं। आपके बाप ने जैसा किया तो वो आपका हस्बैंड कैसे कर सकता है? वो आपके बाप का भाई थोड़ी है। या अल्लाह साहब ने अपने चाचा से शादी कर लिया तो, तो मैं उस पर कुछ नहीं कह सकता हूँ। चाचा से तो नहीं की ना शादी आपने, नहीं, गुड, I am relieved. अच्छा, तो डिफरेंट जनरेशन के हैं, फ़र्क होगा, जनरेशन में हमेशा गैप होता है, बिहेवियर्स में गैप होता है, सोशल नॉर्म्स बदल जाते हैं। फिर कभी-कभी मुल्क और सोसाइटी रैपिडली चेंज होती है, कभी-कभी स्लोली चेंज होती है। So depending upon where these people are, अब ये है कि ये स्टीरियोटाइप भी है और ट्रूथ भी है कि इसमें we search for our mothers man in their uh, wives and girlfriends, and uh, women search for fathers uh, in their boyfriends and all. There's some truth also. मेरे भाई का शेर है इस पे कि uh, अपनी महबूबा में अपनी माँ ढूंढें, अपनी महबूबा में अपनी माँ ढूंढें, बिन माँ के बच्चों की फितरत होती है। सो, इसमें एक्चुअली इस गज़ल में ये शेर उतना अच्छा नहीं है, इससे अच्छा एक बहुत शेर है कि अक्सर वो कहते हैं वो बस मेरे हैं, अक्सर वो कहते हैं वो बस मेरे हैं, अक्सर क्यों कहते हैं, हैरत होती है। That's a very good share of his. अक्सर क्यों कहते हैं, हैरत होती है। सो, उसी तरह से uh, कि it is inevitable, it's a stereotypical, लेकिन ये भी होता है, ये मत सोचिए इसको इतना जेंडर बाउंड मत कर दीजिए। ये भी होता है कि एक मर्द है, उसको अपनी बीवी के अंदर बाप दिखाई देने लगता है ज़्यादा, और उस, उसकी अगर बीवी इस तरह की है, इस तरह की, तो बाप, उससे सेक्सुअलिटी पे असर पड़ता है, ठीक है ना। तो These transferences and these transpositions are not bound by gender. Like I treat patients who, for whom I'm their mother. I treat patients for whom I'm their father. I treat their patients, patients for whom I'm their son or their daughter. Depends upon what drama is in them that will be transposed and brought out.
ये अभी जो आपकी किताब आई है घर का भेदी, शायरी और साइंस दोनों के बारे में है, मतलब शायरी उठा करके उसका एनालिसिस, मतलब जितना मैंने भी परिचय में जाना सिर्फ, तो मैं ऐसे सोच रहा हूँ कि कमाल की विद्या आपके पास है, रश्क होता है इसके लिए कि, लेकिन क्या आपने मतलब कभी इस तरह की कोशिशें की कि जैसे हम भी ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं कि जॉन एलिया ने जब लिखा होगा कि वो एक ही शख्स था जहान में, क्या ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, या सरे राह कुछ भी कहा नहीं, कभी उसके घर में गया नहीं, मैं जन्म जन्म से उसी का हूँ, उसे आज तक ये पता नहीं, बशीर बद्र ने जब ये लिखा, या मुनव्वर राना जब कह रहे थे कि मेरे हिस्से में माँ आई, तो ये शायरों का जनरेशनल ट्रॉमा क्या रहा होगा, ये शायर किन परिस्थितियों में रहे होंगे, कौन से 3am thoughts में इन्होंने ये लिखा होगा, इसके साथ तो ये हरकत हुई ही होगी।
Ji.
जैसे सिल्विया प्लाथ के बारे में मालूम है कि वो डिप्रेशन में थी, उनकी किताबों से दिखता है, उनकी लाइफ स्टोरी के बारे में मालूम है, पर वो पन्ने जो लिखे नहीं गए उनके बारे में आपने ऐसे, सिर्फ मैंने तो तीन मिसालें दी, कुछ शायरों के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं आप कभी ऐसे?
I'm not, I'm not quite clear about this question. I'm not quite clear about this question in the sense that, uh, I mean, when I'm seeing a good movie or reading a good poem, I'm, I, at least for a while, lose the skepticism that a psychoanalyst has. You know, a psychoanalyst is both a novelist and a poet simultaneously. The novelist seeks coherence, plot, theme, organization, even if it has flashbacks. The poet experiences and plays with metaphors and affects and feelings. And both sides of the analyst reveal different kind of knowledge. <coughs> तो शायरी आप पढ़ें तो उसको लिटरली भी तो ले ही नहीं सकते हैं, नामुमकिन है। It has to be experienced and felt at a different space in the mind. Otherwise तो शायरी नहीं है, और ज़्यादा अकल से लिखी जाए तो शायरी नहीं है, और ज़्यादा अकल से सुनी जाए तो शायरी नहीं है। वो बीच की जगह पे in that space is the poetry. जैसे ये लाइन है पाब्लो नेरुदा की, what is sadder than a train stopped in rain. अब इसको अगर अब किसी मैकेनिकल इंजीनियर को सुना दें, कंक्रीट आदमी को, तो वो तो कहेगा this absurd, it doesn't mean anything. The fact is it means hundreds of things, ठीक है ना, हंड्रेड्स ऑफ थिंग्स। और रूमी की एक लाइन है कि <clears throat> listen to presences in poems, It's all pretty much the entire object relations theory of psychoanalysis summarized in one line. Listen to presences in poems. Meaning, ये किसके लिए लिखी है, ये किसको कहा जा रहा है, कौन ऑडियंस है और किसको नहीं सुननी चाहिए ये बात, और कितनी कही कही गई और कितनी नहीं कही गई है, और क्यों नहीं कही गई है, उस, उसको रोकने वाला इंसान के अंदर कौन है, वगैरह वगैरह वगैरह। So yes, I mean you can speculate and सिर्फ ट्रॉमा जो है, childhood trauma is not essential to make somebody creative. You have to bring some genes and hard work, you know. Uh, everybody who's traumatized does not become a poet. Uh, reverse, is every poet traumatized? I think so. I think nothing, no great creativity happens without getting hurt. क्योंकि जो लोग जिनको ट्रॉमा नहीं हुआ वो आराम से रह रहे हैं लाजपत नगर में। हाँ,
हाँ, जो सर अभी capitalism की बात हो रही है, दो एक्सट्रीम्स की बात की, एक तरफ, अ, इनोवेशन है और दूसरी तरफ अगर आप मतलब ये बातें हैं कि आप फिर कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो जैसे मैं अपने दोस्तों को देखता हूँ तो एक दिन वो बात करेंगे कि I have to do something, I have to reach somewhere, and दूसरी तरफ वो बात करेंगे कि आप कुछ नहीं करना, जंगल जाके रहना है, इनटू the wild जैसी फिल्में या the monk who sold his Ferrari जैसी किताबें हैं। तो इसमें एक बैलेंस कैसे ढूंढा जाए, क्योंकि दोनों तरफ तो एक्सट्रीम्स हैं।
यही तो कमाल है, यही जिंदगी का सारा सारांश आपने बताया कि how to live. इसमें मेरे ख्याल से गीता में है कि how to live like a lotus leaf, that you are on the water but not in the water, you know, and that is the thing, you know, it becomes intensified uh, when you will become 58 or 62, it will become more intensified this dilemma कि अब मुझे तो मरना ही है, तो मैं फिर काम क्यों करूं, किताबें क्यों लिखूं, ठीक है ना। और दूसरी तरफ मुझे तो मरना ही है, फिर कि अब सेक्रेटरी के साथ भाग जाऊं, क्यों नहीं, why not, अच्छी है, 22 साल की है, मेरे 78 का हुआ तो क्या हुआ, अब यहाँ चलता है, मुझे तो मर ही जाना है वैसे। सो ये सब होता है। तो लालच और एसेटिसिज्म के जो ग्रीड और एसेटिसिज्म का पुल है दोनों तरफ, वो दोनों को नेगोशिएट करके जिंदगी है। तो जो आपका सवाल है तो इस सारी जिंदगी का सवाल है, it's a big सवाल कि how to live and how to die at the same time, how to be, to be और not to be, you know, that's the central question of life. जो आपने सवाल पूछा ये तो सबसे बड़ा फिलोसॉफिकल क्वेश्चन है।
क्योंकि मरना तो सबको है। आपके मेरे ख्याल है अभी कोई, मेरे ख्याल से कोई अट्ठावन साल और हैं आपके बचे, नहीं? हाँ, मेरे ख्याल से अभी फिफ्टी एट ईयर्स तो अभी आप और जिएंगे। मेरे रह गए कोई कितने?
ये एग्जिस्टेंशियल मतलब ये सवाल एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस पैदा कर रहा है।
बहुत बड़ा major, that is the question. Camus says, Camus says the biggest question is why don't everybody <laughs> commit suicide? You know, that's the philosophical question, fundamental question.
इसको मतलब फिर वही चैनलाइज कैसे किया जाए, किताबों के थ्रू, एक्सपीरियंस के थ्रू?
इसको समझिए, बेहतरीन तरीका है। जैसे मैं समझता हूं, मैं अपनी बात बताता हूं, मैंने किसी से नहीं कहा था कि मैं पैदा होना चाहता हूं। I did not ask anybody. आप पूछ लें जाके भगवान से, मैंने नहीं कहा था उनसे कि सर मुझे पैदा कर दें आप। फिर हिंदुस्तान में, फिर यूपी में, फिर मुसलमानों के घर, फिर शायरों के घर। बताइए, ऐसे मोहल्ले में कहते थे वो है उधर बावले डिप्टियों का मकान, बावले डिप्टियों का मकान, ऐसे भी बोलते हैं। तो हमारा तो खानदान सारा बावले डिप्टियों का है। तो who, which person in their right mind would want to be born in a, मैं गाली का लफ्ज इस्तेमाल करने बड़ा था, in a, let's call in a, in a mad Muslim family, right? आप सोचिए। लेकिन मैं तो एक छोटी सी आत्मा था कहीं, और भगवान ने ऐसे किक मारी मुझे, जा खेल ये गेम। अब मैं आ गया फुटबॉल की फील्ड में या क्रिकेट की फील्ड में, तो अब क्या करूं, आइसक्रीम खाऊं या खेलूं क्रिकेट? अब तो क्रिकेट खेलनी है मुझे। यही सब गीता में है। ये जो खेल है भैया, अब इसमें चाचा हो या मामा हो और तुम्हारे भतीजे हो या कुछ भी, ये जंग है, इस जंग को लड़ना है। So now you have been thrown in this game. I didn't ask to. I didn't ask to. I was given certain cards, certain parents, you know. एक बाप, मैं चूज करता उस बाप को, I doubt it. माँ मोस्ट लाइकली तो है, लेकिन अगर बाप दूसरा चूज कर लेता तो फिर मैं ये ना होता, मैं हो जाता मनीष मल्होत्रा, तो मैं क्या अकाउंटेंट। तो फिर ये भी तो है ना, वो थे जो भी थे, लेकिन उनसे फायदा भी तो मिला मुझे, ऐसा तो नहीं है कि फायदा नहीं था। So we have been thrown like pawns in this game, and once you are in the game, आप कुरुक्षेत्र में हैं, अब ये नहीं कह सकते हैं कि मैं लड़ना नहीं चाहता हूं। जंग में क्यों गए थे फिर? अब तो लड़ना है, is war, this is same thing with life. Now we have to try to do our best. And our best का ये मतलब नहीं है कि आप सारे गुलाब जामुन खा लें।
ये ख्याल भी रखें, ये खेल है, ये खेल ही है, लेकिन सीरियसली खेलें।
सर वो पैराबल चेस वाला सुना दे तो बहुत न्यूज़ रूम में।
हाँ, वो ये विक्टर रोजन नाम के एक Psychoanalyst थे, उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही। Sit in front of a chess board, pick up a piece of chess and ask yourself a question, do I have a king of country in my hand? आपका जवाब है हाँ। उसको रख दो, दूसरे हाथ से उठाओ, क्या मेरे पास एक लकड़ी का टुकड़ा है जो कि बीस रुपए में बिकता है? उसका जवाब भी है हाँ। अब इसको रख दो, इसको ध्यान से देखो और तीसरा सवाल पूछो, what percentage of this is a king and what percentage of this is a painted piece of wood? और जवाब है कि ये हंड्रेड परसेंट किंग है और हंड्रेड परसेंट पीस ऑफ वुड है। वही जवाब जिंदगी के बारे में है। Is life meaningful? Absolutely. Is life meaningless? Absolutely. दोनों चीजें हैं और इन दोनों को साथ रख के चलना है। एक से लालच ज्यादा नहीं बढ़ेगी, एक से एसेटिसिज्म ज्यादा नहीं बढ़ेगा। दोनों चीजें। ये खेल है गुरु, आपको भेज दिया गया है क्रिकेट खेलने, अब आपको तो क्रिकेट खेलनी है तो क्रिकेट खेलनी है। आइसक्रीम खा लोगे तो अंपायर निकाल के फेंक देगा। कर सकते हो, कर सकते हो, वो भी एक बाइज्जत काम है। लेकिन भाई अभी तो बहुत चीजें होनी है, अभी तो देखो गुगली की बॉल आएगी, उसको हैंडल करना है।
आ, मैंने सोशल मीडिया पे ये जो मैं सवाल पूछ रही हूँ आपसे, ये मैंने अपने दो दोस्त से भी पूछा था, लेकिन वो जवाब नहीं दे पाए थे। तो मैंने सोशल मीडिया पे एक वीडियो देखा।
अब आपने मेरे लिए दुविधा पैदा कर दी, दुविधा दु, दुविधा ये पैदा कर दी कि अगर जवाब मैं भी ना दूं तो उन दोस्तों की तरह बेवकूफ निकलूं, अगर जवाब दे दूं तो उनको शर्मिंदा करूं।
नहीं नहीं,
तो अब मैं तो मुश्किल में फंसा दिया ना आपने मुझे।
आ, उन्हें शो नहीं दिखाऊंगी मैं ये वाला एपिसोड देख। आ, मैंने सोशल मीडिया पे कुछ दिन पहले एक वीडियो देखा था जिसमें एक इंसान एक दुकान में एक महिला के बाल को बार बार सूंघने की कोशिश कर रहा था और दो बार के बाद तीसरी बार वो दो तीन सेकंड के लिए सूंघ भी लेता है।
ठीक है, क्या आदमी था ये कुत्ता?
नहीं, इंसान इंसान ही था।
पहले तो पूछ लेना चाहिए ना, कहने बड़ा कुत्ता आदमी था।
तो दो तीन सेकंड के लिए वो जल्दी से सूंघ के फिर चला जाता है। तो ऐसे होता है कि कभी मेले में जा रहे हैं, बस में ट्रैवल करें, दो तीन सेकंड के लिए कोई कहीं ना कहीं टच कर ही देता है। तो ये दो तीन सेकंड में क्या किक मिल जाता है? इस बिहेवियर के पीछे क्या साइकोलॉजी है? मतलब दो तीन सेकंड में ऐसा क्या हो रहा है कि टच करके कहीं भी।
नहीं नहीं, क्या कर रही हैं आप? दो तीन सेकंड का मतलब नहीं है कि उस क्लोजनेस में, और दो चीजें आप दिखा रही हैं इसमें, एक क्लोजनेस, इमेंस क्लोजनेस, दूसरे स्टीलिंग, चोरी की क्लोजनेस है ना ये। दोनों के मतलब है इसमें।
इंसान चोरी क्यों करता है? कुछ तो नीड की वजह से होता है। बच्चा बीमार है, पैसा नहीं है आपका, तो आप तोड़ सकते हैं शीशे की अलमारी, उसमें से दवा ले सकते हैं। That's a crime of need, we are not talking of that. तो इस डिस्क्रिप्शन में जो आपने कहा, इसमें दो चीजें हैं, extreme degree of closeness and also stealing, because that woman has not given you consent to smell her hair. ठीक है ना, तो चोरी भी है इसमें। अब इसमें वापस जाइए तो आपको पता चलेगा कि it seems to me that you don't have children. Is that true? It seems to me that you do not have children. अच्छा, क्योंकि क्या होता है कि आमतौर पे हिंदी फिल्मों में, माइथोलॉजी में ये सब बना देते हैं, आर्ट में, कि baby recognizes the mother. That's not true. Baby को विजुअल रिकॉग्निशन सौ फीसद ही कि ये मेरी माँ है, आठ महीने में शुरू होता। Eight months it takes, eight months. But the first recognition the baby has is of the smell of the mother, which begins by six, seven days. By six, seven days, if you uh, take a sample of a woman's breast milk on a blotting paper, blotting paper भी क्या कुत्ती चीज थी यार, अभी भी होता है ये, ऐसी कोई चीज है अभी? अब नहीं होगी, आप लोगों को पता ही नहीं होगा ब्लॉटिंग पेपर क्या चीज होती है। लैब्स में होता है। अच्छा, तो एक चीज थी ब्लॉटिंग पेपर, जैसे चौक होती थी एक चीज। तो if you take a squeeze a drop of milk from the mother's breast and take it to the baby's nose, or a milk from another woman's breast and take it to the baby's nose, you see an entirely different response to the mother's milk. This begins around six, six days. The olfactory brain, which is the reptilian brain, which is the phylogenetically earlier brain, deep in limbic system and thalamus and parathalamus, उसमें जो sensations हैं वो smell से related. तो स्मेल इसी इस पे क्या यार, अख्तरुल ईमान का वकास भी गए, चलो हल्के हल्के सब लोग जा रहे हैं, हैं? एक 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 करके हुए जाते हैं तारे रोशन। अच्छा, तो अख्तरुल ईमान का इसमें एक लंबी नज्म है जो काले सफ़ेद परों वाला है, एक परिंदा और मेरी एक शाम, उसमें एक मिसरा है, फूलों की खुशबू से क्या क्या याद आता है। What a beautiful line it summarizes. फूलों की खुशबू से क्या क्या याद आता है। There are smells that evoke memories. Smell plays a very important role in nostalgia. So ये आदमी जो औरतों के बालों को सूंघने की कोशिश कर रहा है, he is trying to establish a very primitive, very deep, very early Trying to recover that experience and recreate that experience. There's a profound degree of early, most likely maternal loss in this person, and rage and hate because of that loss, and therefore stealing. Therefore stealing. So there's an element of stealing also in there.
क्या ये भी कोई समस्या है कि नींद में सपने बहुत रेयरली आते हों किसी को सपने, मतलब जैसे जनरली आम लोगों को आते रहते हैं सपने, किसी को बहुत कम आते हों सपने, तो क्या ये भी कोई अ, समस्या है?
सपने सबको आते हैं, कुछ लोगों को याद नहीं रहते, तो उनको लगता है कि उनको सपने नहीं आते। But if you wake up a person, everybody dreams every night, at least 3-4 times. So the people who say we don't dream is because they don't remember dreams.
Sir दूसरा सवाल जो है मेरा वो आ, वो वाले सपनों से रिलेटेड है जो हम लाइफ में देखते हैं, एम्बिशंस जो होते हैं हमारे, तो आ, हम लोग सब मतलब कहीं ना कहीं हम लोगों ने सबने अपनी अपनी फैमिलीज को छोड़ा होगा अपने एम्बिशंस के खातिर, है ना।
जी, डेट, हाँ,
एम्बिशंस हासिल करने के लिए हसल में जब जुटे हुए रहते हैं तो अपनी जो फैमिली रहती है, वो हमारे जो पेरेंट्स हैं वो भी धीरे धीरे बूढ़े हो रहे हैं, उनकी बीमारियां बढ़ रही हैं। तो हम एक तरफ अपने जो सपने हैं, एम्बिशंस हैं, उनको पूरा करने के लिए लगे हुए हैं, दूसरी तरफ हमें अपने परिवार की भी चिंता है। हम दोनों जगह आ, मतलब कहीं ना कहीं एक संतुलन नहीं बना पाते हैं, तो धीरे से अपनी ज़िंदगी का जो सुकून रहता है वो चला जाता है। How do we manage this situation कि आ, दोनों चीज़ों को अच्छी तरह मैनेज कर सकें और आ, मतलब सुकून भी बना रहे।
ये तो जिंदगी का रूल है। एक वक्त आएगा जब माँ बाप उतने उतने फंक्शनल नहीं होंगे। अब ये पुराने ज़माने का था रूल के बच्चे उनका ख्याल रखें। ये जब एग्रीकल्चर था तो बाप बुढ़ा हो गया है तो हल कौन चलाएगा, तो वो वो ज़माना हल्के हल्के बदल भी गया है। अब और भी तरीके हैं इंसान को अपने ख्याल रखने के। I mean, I wouldn't want uh, my son and daughter to get trapped if I was uh, ill or incapacitated. You know, I find other ways to take care of myself, and I'm reasonably self-sufficient person. But है, ये तो है, these are जिंदगी के डिलेमास हैं। देखिए, दुनिया की हर प्रॉब्लम मेंटल इलनेस नहीं है, दुनिया में रियल प्रॉब्लम्स भी हैं। तो आप जो डिस्क्राइब कर रहे हैं वो एक नॉर्मल एज का प्रॉब्लम है। माँ बाप तो बुढ़े होंगे, बीमार होंगे, मरेंगे एक दिन, तो उनका ध्यान रखने का तो मन भी करता है और कर्तव्य भी है। तो जाहिर है कि उसमें नेगोशिएट करना पड़ेगा कि क्या चीज़, क्या, कितना, और इन सवालों के कोई परफेक्ट जवाब नहीं है। You know, all ethical questions always are incompletely answered.
तो आपके दोस्त का क्या हुआ? नहीं, वो जो या इनके बेचारे के दोस्त का क्या हुआ?
सर वो सपनों का ही एक्सटेंशन था।
एक दोस्त को तो आप फायर कर चुकी हैं, तो अब ये रहेगा, रहेगा।
<laughs> नहीं नहीं, ये दोस्त है, ये है, हाँ हाँ।
अच्छा,
तो जैसे सपनों की बात चल रही थी तो उसने बताया कि मेरे को आज तक ज़िंदगी में कभी कोई सपना नहीं आया। तो इसके बाद मतलब मेरे लिए भी काफ़ी इंट्रीगिंग था, तो मैंने गूगल किया और उसमें लिखा था कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें सच में कोई सपना नहीं आता।
I don't believe that. It's totally incredulous to me. But simply because I don't believe that, that does not mean it cannot be true. It may be true. I, it doesn't make any sense to me. लेकिन शेर सुना देता हूं इस पे। ना कोई ख्वाब, ना कोई ख्वाब, ना कोई खलिश, ना कोई खुमार। अब देखिए, ख्वाब का है फ्यूचर, खलिश प्रेजेंट, खुमार हैंगओवर। हाँ, कल पी थी ना दारू। ना कोई ख्वाब, ना कोई खलिश, ना कोई खुमार, ये आदमी तो अधूरा दिखाई पड़ता है।
वाह, क्या क्या।
बाप का शेर है मेरे। हाँ, शायर बहुत अच्छे थे, अगर बाप भी उतने अच्छे होते तो मजा ही आ जाता।
तो किसी को मुकम्मल जहां नहीं।
हाँ, सही बात, सही बात। शायर बहुत अच्छे थे, शायर बहुत उम्दा।
सर मेरा आ, लोगों के बारे में अच्छा सोचने और उनसे अच्छा आचरण करने को लेकर मेरे मन में तमाम द्वंद्व रहते हैं। जैसे मेरी कंडीशनिंग बचपन में ऐसी रही है कि एक जो चीज़ मुझे बचपन की जो कुछ चीज़ें याद रहती हैं उनमें से एक चीज़ ये है कि मम्मी ने जो सिखाया कि अगर तुम किसी के बारे में अच्छा सोचोगे तो सूनर लेटर वो भी तुम्हारे बारे में अच्छा सोचेगा। तो पहला इससे जुड़ा सवाल तो मेरा मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि अब जैसे बड़े होके हमने इस चीज़ को किस सेंस में समझा, वाइब के सेंस में, कि वाइब मैच कर जाती है, फ्रीक्वेंसी मैच कर जाती है। तो क्या वास्तव में ऐसा होता है कि अगर ये एक दो लोग के साथ तो हो, हो सकता है, मैं आपके बारे में अच्छा सोचूं, आप मेरे बारे में अच्छा सोचें, मैं यहाँ बैठे सबके बारे में अच्छा सोचूं और इवेंचुअली वो भी मेरे बारे में आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों अच्छा सोचें, क्या मेरी वाइब किसी से इस स्तर पे मैच हो सकती? स्पिरिचुअली तो ये ठीक है कि नैतिकता यही कहती है कि हमें रोज़ दिन में दो बार ब्रश करना चाहिए, करना चाहिए, लेकिन क्या वास्तव में ऐसा होता है? क्या वाइब सबसे मैच होती है इस स्तर पे कि मैं भी अच्छा सोचूं, वो भी मेरे बारे में अच्छा सोचेंगे? तो बहुत अच्छी चीज़ है, मैं सबके बारे में अच्छा सोचूं। और दूसरी चीज़ कि कई बार हमारे मन में ऐसा आता है कि मैं किसी से अच्छा आचरण कर रहा हूँ लगातार, लेकिन फिर एक पॉइंट पे आके मुझे लगा कि यार जितना अच्छा आचरण मैं कर रहा हूँ उतना अच्छा आचरण वो नहीं कर रहा, फिर वहाँ पे आपके दिमाग में वो सवाल आता है कि एक है आईपीएल ट्रॉफी, एक है फेयर प्ले अवार्ड, तो क्या मुझे आईपीएल ट्रॉफी के लिए खेलना चाहिए या फेयर प्ले अवार्ड के लिए?
ये metaphor is beyond me, but anyway, because I'm not in in this lingo or this, I've lost contact with cricket.
मतलब फिर आप वो सोचते हो कि क्या प्रैक्टिकल रहना ज़्यादा सही है या नैतिकता को फॉलो करना ज़्यादा सही है, जो मैंने बचपन से सीखा वो ज़्यादा सही है।
हाँ,
तो इस तरह के जो द्वंद्व मन में रहते हैं जो आप हर किसी से फेस करते हो, क्या ये साइकोएनालिटिक के लेवल पे, मनोविज्ञान के लेवल पे संभव है कि मैं सबसे अच्छा आचरण करूँ, मैं सबसे बारे में अच्छा सोचूं और इवेंचुअली ये उम्मीद करूँ कि मेरे बारे में भी वो एक लेवल पे जाके अच्छा सोचेंगे? और क्या इतनी रखना भी चाहिए कि मैं क्यों ही सबके बारे में अच्छा सोचूं? इस मतलब आप मेरा द्वंद्व समझ रहे हैं ना मेरे सवालों से?
मैं भी ये कोशिश करूँगा कि आप मुझे मेरे बारे में अच्छा सोच सकें, मैं जवाब भी दे सकूँ। <clears throat> नहीं, देखिए इसमें क्या है कि again all almost all these questions have a dialectical tension. You know, these issues, for example, first it implies, are human beings good? Really? Or are human beings basically bad, or are human beings basically good? You know, uh, Freud had a very dismal view of mankind. Uh, he thought human beings are fundamentally lazy, unintelligent, acultural, asocial, uh, perverse, greedy, and such. उसमें भी सच्चाई है। Are human beings good? Fundamentally sacrificing, altruistic, forgiving, collaborative, उसमें भी सच्चाई है। तो हम आप जो हैं पियानो की तरह हैं, बुरी म्यूजिक भी निकल सकती है हम में से, अच्छी म्यूजिक भी निकल सकती है। अब कितना अच्छा पियानो है और कितना अच्छा पियानो का प्लेयर है, उस पर डिपेंड करेगा ट्यून कैसे निकलेगी। कितना बुरा पियानो है, कितना बुरा प्लेयर है, उस पर डिपेंड करता है ट्यून कैसे निकलेगी। So all human beings are capable of enormous goodness and enormous badness, you know. अब इसमें overall, if you one has been brought up well and with reasonable love in childhood, one thinks that most people are decent and good, and there's hope. On the other hand, if one has been cheated, violently beaten, humiliated, sexually abused, physically abused, then one becomes mistrustful of the world. Most people are in between someplace. So uh, it's not good to be utterly mistrustful for everybody. It's also not good to be completely trustful of everybody. I think a healthy amount of uh, skepticism about uh, human beings is essential, you know. वरना क्या होता है कि आप धोखा खाते हैं, आप धोखा खाएँगे, people will betray you, will get hurt. जैसे ये मेरे फादर का एक बड़ा अच्छा शेर है इस पे कि अब ये नेकी भी हमें जुर्म नजर आती है, अब ये नेकी भी हमें जुर्म नजर आती है। सबके ऐबों को छुपाया है बहुत दिन हमने, हाँ, सबके ऐबों को छुपाया है बहुत दिन हमने। So it's not good to consider every, not everybody is good. You have to remember this. Some people are bad. Not that they don't have an element of goodness in them. They do. Same way, some people are good. Not that they don't have element of badness in them. But कितना? उसी तरह से अपने एटीट्यूड में होना चाहिए। Consider most people decent and good, लेकिन तैयार रहिए कि एक दो हरामी भी निकलेंगे। ये प्रोग्राम सन 224 में खत्म होगा या मैं सोच रहा हूँ? हाँ। अच्छा, हाँ, हाँ
डॉक्टर डेंस, मेरा नाम प्रशांत है।
प्रशांत, चलिए, हाँ
तो मेरा सवाल एंगर मैनेजमेंट को लेकर था। अभी आ, आपने पता नहीं शायद देखा या नहीं देखा, पैरालंपिक्स चल रहे थे पेरिस में, तो इंडिया के जेवलिन थ्रोअर जो नवदीप सैनी थे उन्होंने थ्रो किया और जब वो वापस लौट रहे तो एक वो दिल्ली वाली भाषा में उनके मुंह से गालियाँ निकली।
जी।
और ऐसा सिर्फ उन, उनके साथ ही नहीं, विराट कोहली या कई और क्रिकेटर्स या सबके साथ होता है। तो पीपल are like जैसे कि अगर आप अपना एंगर मैनेज नहीं कर पाते हो तो आपका दिमाग कहीं ना कहीं व्यवस्थित नहीं है। तो क्या ऐसा होता है? और उसको मैनेज करने के लिए आप, आप डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर ये बोलेगा कि आ, आप जिम करो, आप दौड़ो, मतलब किस तरीके से एंगर वेंट आउट करो। तो वो क्या है मैकेनिज्म, उससे कैसे डील किया जाए?
इस <clears throat> इसमें सिर्फ एंगर ही को क्यों ले, इसमें आप ग्रीड को भी ले लें, ग्रीड को, इसमें आप रिग्रेट को भी ले लें, इसमें आप गिल्ट को भी ले लें, इसमें आप लस्ट को भी ले लें, इसमें आप इन्फैचुएशन और आइडियलाइजेशन को भी ले लें। कोई भी इमोशन आउट ऑफ कंट्रोल मुनासिब नहीं है, ठीक है ना। इमोशनल कैपेसिटी होनी चाहिए इमोशन में जाने की, इमोशन को फील करने की, एंजॉय करने की, लेकिन उसमें to let the emotion totally govern you unless it's in a specific circumstance, you know, between you and your lover alone, that's a different thing. When you're writing poetry, that's a different thing. When you're singing, that's a different thing, and such. So there are times that we let the emotion have the upper hand. There are times that we let the reason have upper hand, you know. And, uh, but the question is, what effect does it produce? If it hurts others and hurts ourselves in the law as a boomerang, then it's pathology. Then it's a problem, then it needs help. वो सारे इमोशंस के बारे में, सिर्फ एंगर, एंगर को तो निकाल के एक बड़ा बना दिया है, सारे इमोशंस। वो आदमी जो who is trying to smell women's hair without their consent, वो भी तो he is out of control.
He's out of control desperately in his need for intimacy and for stolen intimacy. Because he is also committing, besides intrusion, he's also committing robbery, theft.
Hi sir, दीपक नाम है मेरा।
जी
मैं कॉन्फिडेंस के वो जो एनिग्मा है उसको थोड़ा डीएनवलप करना चाहता हूँ कि कॉन्फिडेंस क्या है? क्या वो एक रेश रैश ऑफ थॉट है माइंड का, या वो एक मसल है जिसको आपको बार बार ट्रेन करके उसको स्ट्रॉन्ग करना होता है? मतलब फियर तो हम सब समझते हैं, हमको महसूस होता है, बट कॉन्फिडेंस कैसे डेवलप करें या कॉन्फिडेंस है क्या चीज़ फॉर जनरल?
हाँ, कॉन्फिडेंस देखिए क्या है कि जिंदगी जी, you may be 31 years old, how much? 24। ये लाइट है तो लाइट की वजह से साफ दिखाई नहीं दे रहा है। आदमी को अच्छा, अच्छा बहाना चाहिए वरना बुरा मान जाए। तो I am 78, सो जिंदगी जीने के लिए मुश्किलों से भी गुजरना पड़ता है, बुरे हालात भी हो जाते हैं, कभी कभी फाइनेंशियली डिफ़िकल्ट है, कभी इमोशनली डिफ़िकल्ट है, कभी फिजिकली डिफ़िकल्ट है। ये तो लाइफ है, कभी मज़े की है, तो उससे तो you have to keep going, right? तो what is this battery inside of us that makes us bear all this, you know? और ये है कि ठीक हो जाएगा, कोई बात नहीं, we'll handle it, it will happen, right? वो बैटरी जो है, अब यहाँ पे लोग चिढ़ेंगे इस बात से, लेकिन वो माँ की मोहब्बत से आती है। We are mammals, we are mammals. And जो बच्चे की और माँ की पहले दो तीन साल, अप टू अबाउट थ्री इयर्स की जो माँ से अच्छा रिलेशनशिप है, that puts a strong battery in the child that survive throughout the life. That's what it is. You know, the best predictor of anybody's mental health is their mother's mental health and their relationship with their mother. You know, वो माँ डाल देती है बैटरी ना, वो चलती है फिर सारा हमेशा। I mean we need cell phone की तरह चार्ज करना पड़ता है, you know? तो ढूंढ लेते हैं दो चार माएँ इधर उधर, चार्ज कर लिया। लेकिन ओरिजिनल बैटरी जो है ना, अच्छी क्वालिटी की पड़ी हो तो आदमी को कॉन्फिडेंस होता है। जैसे माइजर है आदमी, कंजूस कोई, ये भी बड़ी खतरनाक चीज़ है कंजूसी। कंजूसी के दो फेसेस हैं, एक अंदर का फेस, एक बाहर का फेस। अंदर के फेस में डर है कि money does provide security, no doubt, लेकिन मनी का सिक्योरिटी प्रोवाइडिंग फंक्शन इतना ज़्यादा हो जाए कि ज़रा से पाँच रुपए खर्च हो तो आपको डर लगने लगे। That means कि वो आपका अंदर का जो सिक्योरिटी फंक्शन है वो वीक है।
तो miser internally is a frightened person. Externally is a sadistic and cruel person. He's saying, why should I buy you coffee free when my mother didn't love me? That's the outside part that he's not in contact with. But the miser is a cruel person, cruel and frightened. But that's also related to the early mothering and such.
Doctor साहब अब एक अब खत्म खात्मे की तरफ जा रहे हैं, तो क्या वो घर के भेदियों की बात कर लें?
घर के बेदी की बात कर लें या चलिए, हाँ थोड़ी सी।
हाँ, थोड़ी सी छोटी छोटी स्निपेट्स, जैसे आप, क्योंकि जानिसार साहब का इतना जिक्र आया तो वो किस्सा मैंने कहीं सुन रखा है, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप ज़रा जो बेगम अख्तर के साथ जो उनका एक किस्सा है वो, और जो मजाज के साथ उनकी एक बैतबाजी है वो, वो दो किस्से सुना दें।
जी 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 जी, हाँ
और उसका भी मेरा लालच ये है कि पिछली बार जब आए थे आप तो आपने बताया था कि आपके पिताजी क्या देखकर शेर पढ़ते हैं, आपको याद है?
हाँ हाँ,
हाँ, तो उसकी वजह ये न्यूज़ रूम को भी याद है।
वो बैठी हंस रही हैं, उनको भी, उनको भी याद है।
हाँ, न्यूज़ रूम को याद है। तो मैं चाहता हूँ कि जरा लोग ये वाले, हाँ Right, तो ये जो नए, ये जो दो नए किस्से हैं ताकि लोगों को उनका, उनके बारे में पता चले, वो बताएं।
That's a wicked, that was a wicked. उस तीसरी बात किस क्या देख के शेर पढ़ते हैं उसको जाने दें,
इधर जिससे आप शुरू करना चाहें। हाँ, वो वाला नहीं, बैतबाजी और बेगम अख्तर के साथ जो,
क्योंकि वो मी टू पे नहीं, वो मी फोर पे था उनका सेंटेंस।
ऑफ कोर्स, हाँ,
सो एनीवे, बेगम अख्तर का किस्सा यह है कि one time in Friends Colony there was a rich lady and she had a private gathering, some 25 her friends, fancy friends, sitting in living room, and Begum Akhtar was singing ghazals. And my father entered that room. Uh, he'd come from Bombay, took a taxi, arrived there. He knew those people. And as he came, quietly sat down while she was singing. So Begum Akhtar asked the people, the host, can we please have an inter- interval? तो उन्होंने कहा थोड़ा रुक जाइए, थोड़ा और गाने के बाद। But she insisted, so she said maybe she has to go to bathroom or something. तो उन्होंने कहा ठीक है। तो she called for interval. Then this woman, Begum Akhtar, whispered to the hostess कि ऐसा है कि मैंने इनकी कोई गज़ल नहीं गाई है और मेरी आदत है कि हर गज़ल से पहले बताती हूँ शकील बदायूनी की है, मजरूह साहब की है। अब ये शायर हैं अच्छे जानिसार अख्तर, तो इनकी नहीं गाऊंगी तो he will be embarrassed and I will be embarrassed. तो तुम्हारे पास कोई किताब हो इनकी तो ऊपर रख दो अपने बेडरूम में, मैं क्विकली जाके पढ़ लूँगी, तीन शेर याद कर लूँगी, आके गा दूंगी, पहले ही उसी से। तो the woman came and told my father कि I have all your books, tell me which book should I put and, and I can doggy eared it, uh, something. So my father said कि if Begum Akhtar has such confidence that she can memorize and make a tune and sing in 5 minutes, then it behooves upon me to write a new ghazal.
which she went upstairs, wrote 5 shares in 2-3 minutes, and that's the ghazal she memorized and then she sang. She no paper. She sang also. He wrote there brand new ghazal. And that's, if you find a CD, that's the only ghazal she has sung of my father's.
Sir कौन सी थी गज़ल?
वो शेर उसमें है कि, अ, सुबह के दर्द को रातों की जलन को भूलें, सुबह के दर्द को रातों की जलन को भूलें, किसके घर जाएँ कि उस वादा शिकन को भूलें।
आह,
हाँ, किसके घर जाएँ कि उस वादा शिकन को भूलें। और उसमें क्या शेर था कि अब सिवा इसके मदावाए गमे दिल क्या है, इतनी पी जाएँ कि हर रंजो महन को भूलें।
वाह।
So anyway, so that, that, that was the story. Which other story you want me to say?
अ, यही जो आप लोगों को इतना ऐसे शेर याद रहते हैं, उसकी एक दूसरी मिसाल।
हाँ, वो कहानी है।
हम्म।
That story is from nineteen, uh, forty-four, before I was born. This was, this story is before I was born. That one time Majaz came to visit my parents. They were recently married, and Majaz came and stayed. And then they, my father Majaz started drinking, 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 drinking. My mother was sick of it, and she said, you guys drink, I'm not sit-, sitting here with you. She went to sleep. Next day, they wanted to do the same thing. And my mother said, no. No, n-, one evening you guys, uh, spend all drinking. Now, uh, no drinking, no alcohol today. तो आप करें क्या? They don't know what they have to do. So my mother said, कि why don't you do Baitbazi? You recite one line of one sher, he recites one sher, which ends Antakshari, which ends on this letter and this letter. But look at this. These were not ordinary people. Every couplet must have the word I in it. So not only you have to begin and end with this, this letter and that letter, but every couplet must have the word I.
हाँ।
9 बजे से शुरू किया, पौने तीन बजे तक they went on. It was 2:45 and they were still going. After 2:45, Majaz started to make up and write ghazals, write then share and sing. And soon it, he faltered and he lost. And my father was still keep going, and he could have gone more. So this is remarkable, you know.
Of course. जो लोग भी लिखना शुरू करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं, उनको ये, उनके लिए ही ये
Yes, yes. Huh. Then you have to read poetry. You have to read poetry, you have to memorize poetry, you have to know poetry. और अगर आप सचमुच में शायरी के बारे में रियली समझना चाहते हैं शायरी क्या चीज़ है, तो मैं आपको 3 किताबें रिकमेंड करता हूँ।
कि your mind will light up reading those books. One book is called This Craft of Verse. This Craft of Verse, V E R S E, by Jorge Luis Borges. एक दूसरी किताब है called simply Poetry by Glyn Maxwell, G L Y N Maxwell. दो तीसरी किताब है Letters to a Young Poet by Rainer Maria Rilke, German poet. These three books, if you read, you'll really get what poetry is. और ख़त्म करें तो मैं अपनी न, एक, अपनी एक नज़्म सुना के ख़त्म करता हूँ, जब आप कहेंगे तब।
बिल्कुल, बस सर ये एक हमारे साथी हैं, उनका एक सवाल रह गया था, नहीं तो हम खत्म नहीं करेंगे।
ठीक है।
सर अभी अभिषेक बता रहे थे कि अग, मुझे इन सब के न्यूज़ रूम में जितने भी साथी हैं उनके साथ अच्छा ही करना, व्यवहार करना चाहिए। तो ये जो मोरालिटी इन हाइपोथेटिकल कंडीशन अगर किसी के फैमिली में ये भी सुनाया गया हो, समझाया मतलब सिखाया गया हो कि जो जैसे करे उसके साथ वैसे ही करो, तो सवाल ये है कि मोरालिटी सब्जेक्टिव है या ऑब्जेक्टिव, आपके नज़दीक मतलब क्या है?
देखिए, कुछ फंडामेंटल्स तो मोरालिटी के सारे धर्मों में, सारी सोसाइटीज़ में है कि बॉटम लाइन है मर्डर और इंसेस्ट, ये दो चीज़ें तो हर जगह मना है। मर्डर की डेफिनेशन क्या है, इंसेस्ट की डेफिनेशन क्या है, ये बदल सकती है, लेकिन within reasonable limits these are universal taboos, right? Murder and incest, because incest is destroys families, and we are weak animals, we need families, you know, uh, we can't survive on our own. So incest is something that poisons the family and destroys the family, and that's why it's problematic. And murder, because it's against reality, if you believe, against God. So, uh, uh, I think those two things are prohibited in most societies. Then there are disguises and dilute versions of it. It's like Miller and Miller Lite. तो उसी तरह से, या Kingfisher and Kingfisher Light, I think होती होगी। तो उसी तरह से अब ये इंसेस्ट एंड इंसेस्ट लाइट भी हो सकता है। For example, a doctor, uh, having sex with a patient, that's incest in my opinion. It's not, she's not related to him or he's not related, right? But that's not done. That's not proper. That's unethical. The person came seeking your help, you know. So, uh, uh, dilute incest भी हो सकते हैं। Monica Lewinsky and Bill Clinton, that's a variety of incest, you know. So disguised, displaced, derivative forms of incest, and same way disguised and derivative forms of murder.
तो ये तो सब जगह मना है और ये, ये इनको करने से आदमी बुरा हो जाता है, इसमें तो हर जगह एग्रीड अपॉन है। उसके बाद उसके जो स्पेसिफिसिटीज हैं, नुआंसेस हैं, वो वेरी करती हैं। किसी फैमिली में, किसी धर्म में, किसी सब कल्चर में लोग अपने कज़न से शादी कर सकते हैं, किसी में उतने ही पे हॉरिफाई करते हैं लेकिन अपने चाचा से शादी कर सकते हैं या मामा से जब मर जाए कोई तो ऐसा भी हो सकता है। तो ये सब तो वेरी करता है। कोई चार औरतों से शादी कर सकता है, कोई चार मर्दों से शादी कर सकता है। You know, different regions हैं पॉलीगेमी के और पॉलीएंड्री के। सो खाने में टैबूज हैं, ये गलत है या वो गलत है, तो वो मोरालिटीज स्पेसिफिक हो जाती हैं। जनरल मोरालिटी है, do we, can we live with prohibitions and can we live with impossibilities? If you try to defy impossibility, you become diabolical or great creator or both.
बहुत सारी, हाँ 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 बिल्कुल, मैं आप ही को दूंगा, आप ही ख़त्म करेंगे सर।
एक नज्म सुना के खत्म कर। हाँ हाँ ठीक,
आ, मैं अभी भी शर्तिया कह सकता हूँ कि न्यूज़ रूम में अभी भी लोगों के पास बहुत सारे सवाल होंगे, तो आपसे हम लोग तीसरी बार का वादा ले लेते हैं और फिर ऐसी ही अपनी जहनी उलझनों और क्योंकि हमें तो मतलब हमारे लिए ये लालच है पूरी तरह से, ये लोभवश हम लोग कर रहे हैं, हाँ कि हमारा ये है कि हाँ <laughs>
I can imagine, क्योंकि <coughs> what I meant was because there's actually, sadly, a lack of good teaching about such matters in this country, you know, and, and that's a sad thing. So understandably, and it's a good hunger, it's a good hunger to have.
Right, तो अभी भी हमारे पास बहुत सारे वो हैं, सवाल हैं, लेकिन इस दफ्तर में काम करने का के बहुत सारे सुखों में से एक सुख ये है कि कुछ के जवाब आज मिल गए, कुछ के जवाब अभी कर्ज पे हैं। इसीलिए एक सही समापन इस एपिसोड को कि हाँ, आप अपनी नज़्म सुनाएं और हम वाह वाह कहते हुए ख़त्म करें।
ठीक है, एक नज्म सुनाता हूँ। वैसे एक बात याद रखिएगा, दुनिया में कभी, दुनिया की हिस्ट्री में कोई बड़ा काम नहीं हुआ है फुल ब्लैडर पे, ये बात याद रखिएगा। ये सच, ये एक हकीकत है। कुछ बातें यूनिवर्सल भी होती हैं और सच भी होती हैं। अच्छा, तो अब शेर, एक नज्म है छोटी सी, उसका नाम है दरखास्त, रिक्वेस्ट। आज की रात कोई सच ना कहो, आज की रात कोई सच ना कहो, आज बस वक्त को टल जाने दो, झूठ से मुझको बहल जाने दो, दिल को थोड़ा सा संभल जाने दो। आज की रात कोई सच ना कहो, आज बस वक्त को टल जाने दो, झूठ से दिल को बहल जाने दो, मुझको थोड़ा सा संभल जाने दो। कल तो सूरज की हथेली पे मचलता हुआ सच, कल तो सूरज की हथेली पे मचलता हुआ सच फिर हर एक सिमत बिखर जाएगा, जहर बनकर मेरी नस नस में उतर जाएगा। आज की रात निकल जाने दो, आज की रात कोई सच ना कहो।